क्या माँ बाप अपने बच्चों से प्यार करते हैं और क्या बच्चे अपने माँ बाप से प्यार करते हैं? है ना ये एक बचकाना सवाल? ये बात तो हर किसी को पता है कि दुनिया के हर माँ बाप अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं और बच्चे भी अपने माँ बाप से उतना ही प्यार करते हैं। माँ बाप अपने बच्चों की खुशियों के लिए अपनी ज़िंदगी की पूरी कमाई और अपनी ज़िंदगी का एक बहुत ज़रूरी हिस्सा खर्च कर देते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि माँ बाप से ज़्यादा हमारी चिंता दुनिया में और कोई नहीं कर सकता। लेकिन माँ बाप और बच्चों के बीच एज डिफरेंस कभी कभी इतना ज़्यादा होता है कि दोनों अलग अलग सोसाइटी में जी रहे होते हैं। ऐसे में माँ बाप और बच्चों के बीच टेंशन का बढ़ना बहुत आम बात होती है। कभी कभी ये बढ़ती टेंशन माँ बाप और बच्चों के रिलेशन को खराब कर सकती है, लेकिन इससे बचने का तरीका भी वही है जो हर झगड़े को सुलझाने का होता है, और वो है कम्युनिकेशन, जिसे हम बातचीत करना कहते हैं। वो वक्त बीत चुका जब माँ बाप अपने बच्चों को कोई बात समझाने के लिए उन्हें पीटा करते थे। आज के समय में किसी बच्चे की पिटाई उसके फ्यूचर पर क्या असर डालेगी, ये कहना बहुत मुश्किल है। इसीलिए माँ बाप को अपने बच्चों से बात करने के अपने तरीके में सुधार लाने की बहुत ज़रूरत है। इसे ऐसे समझें कि हम अपने घर आए किसी मेहमान से कितने प्यार से बात करते हैं तो फिर अपने ही बच्चे से इतनी बेरुखी से क्यों बात करें? माँ बाप के यही छोटे छोटे एफर्ट्स उनके बच्चों की पर्सनालिटी में सुधार लाने के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। दरअसल आज दुनिया इस तरह बदल चुकी है कि बच्चों को पैदा करना या उन्हें अच्छे स्कूल में भेजने से ही कोई अच्छा माँ बाप नहीं बन जाता। माँ बाप को बच्चों के साथ सही तरीके से कम्युनिकेट करना भी आना चाहिए, क्योंकि अगर माँ बाप और बच्चों के बीच सही कम्युनिकेशन ना हो तो बच्चे अपने माँ बाप से दूर होने में जरा भी वक्त नहीं लगाते। लेकिन वो कौन से तरीके हैं जिनकी मदद से माँ बाप और बच्चों के बीच की टेंशन को खत्म किया जा सके, उनके रिलेशन को पहले से बेहतर बनाया जा सके और बच्चों को ऐसी परवरिश दी जा सके कि उनकी आगे की ज़िंदगी में किसी तरह की कोई दिक्कत ना आए और जब वो खुद माँ बाप बने तब उन्हें ये पता हो कि अपने बच्चों से किस तरह का बर्ताव करना है। इसी इशू पर चर्चा करने के लिए आज हम आपके लिए लाए हैं डॉक्टर हेम गिनोट की लिखी book between parent and child revised and updated की समरी। इस बुक की चर्चा में आप पेरेंटिंग से जुड़ी कुछ ज़रूरी बातों के बारे में जानेंगे। ये बुक पेरेंट्स के अपने बच्चों से बात करने की स्किल को डेवलप करने के बारे में है कि कैसे दोनों के बीच की रिलेशनशिप को और ज़्यादा बेहतर बनाया जा सकता है। पेरेंटिंग को लेकर थ्योरेटिकल बातें तो सब करते हैं, लेकिन इस बुक में प्रैक्टिकल अप्रोच का इस्तेमाल किया गया है, जिसे डॉक्टर हेम गिनोट ने सालों की रिसर्च माँ बाप और बच्चों के साथ काम और कई वर्कशॉप्स करने के बाद इस बुक के ज़रिए बताया है। तो आइए अब बिना देर किए कुकू एफएम के साथ डॉक्टर हेम गिनोट की लिखी book between parent and child revised and updated की चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
नमस्कार दोस्तों, आप सुन रहे हैं कुकू एफएम पर डॉक्टर हेम गिनौट की लिखी book between parent and child revised and updated की समरी। मैं हूं आरजे शिमाइला परवेज। जुड़े रहिए हमारे साथ, सुनते रहिए कुकू एफएम, सुने जो मन चाहे। बातचीत के कोड। ये बात तो हम सभी जानते हैं कि बच्चे कितने सवाल पूछते हैं। बच्चों के लिए हर एक चीज के बारे में क्यूरियस होना बहुत ही आम बात है, क्योंकि बच्चे एक खाली कागज की तरह होते हैं जिनमें पहले से किसी भी तरह की समझ या नॉलेज नहीं होती। वो दुनिया की हर चीज के बारे में जानना चाहते हैं। सुबह कैसे होती है, दुनिया कितनी बड़ी है और खाना खाना क्यों जरूरी है, जैसे कई छोटे-छोटे सवाल बच्चों के मन में रह रहकर उठते रहते हैं। लेकिन अगर माँ-बाप अपने बच्चों के इन सवालों से परेशान होकर उन्हें ऐसे जवाब देने लगें जो बच्चों को समझ में ना आए और उन्हें कंफ्यूज कर दें, तो ये सही नहीं होगा। दरअसल बच्चों के सवाल ऐसे होते हैं जिन्हें सही तरीके से समझकर उनका जवाब देना न सिर्फ माँ-बाप की जिम्मेदारी होती है, बल्कि सही जवाब पाकर बच्चों की मेंटल ग्रोथ भी अच्छी तरह से हो पाती है। इसीलिए हम आगे ऐसे ही कुछ सवालों और जवाबों को समझेंगे। सबसे पहले हम आपको एक 10 साल के बच्चे एंडी और उसके पिता के बारे में बताते हैं। एंडी के पिता एक लॉयर थे। एक बार एंडी ने अपने पिता से पूछा कि उनके शहर में कितने अनाथ बच्चे रहते हैं। एंडी के पिता उसका ये सवाल सुनकर बहुत खुश हुए और उसे पॉपुलेशन को लेकर एक लंबा लेक्चर सुनाने लगे। लेकिन एंडी के चेहरे से ये साफ पता चल रहा था कि उसे उनका वो जवाब सही नहीं लग रहा था और वो कंफ्यूज हो रहा था। एंडी बार-बार अपने पिता से एक ही सवाल पूछ रहा था और उसके पिता उसे बार-बार पॉपुलेशन पर ही लेक्चर दिए जा रहे थे। आखिरकार एंडी के पिता को ये समझ आया कि उनका बेटा ये सवाल पूछकर ये जानना चाहता था कि कहीं उसके माँ-बाप भी तो उसे उन अनाथ बच्चों की तरह छोड़कर नहीं चले जाएंगे। तब एंडी के पिता ने उससे कहा कि ऐसा उसके साथ कभी नहीं होगा, वो उसे कभी छोड़कर नहीं जाएंगे, इसीलिए उसे इस बारे में सोचकर परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आप ध्यान देंगे तो आपको पता चलेगा कि एंडी के पिता ने उसका सवाल समझकर उसे अच्छे से अपनी बात समझाई, जिससे उन दोनों के बीच एक अंडरस्टैंडिंग बनी। कहने का मतलब ये है कि बच्चे जो सवाल पूछते हैं उन्हें समझने के लिए कई बार ये समझना भी जरूरी होता है कि आखिर बच्चे वो सवाल क्यों पूछ रहे हैं। इसके बाद हम आपको एक पाँच साल की बच्ची नैन्सी के स्कूल में पहले दिन के एक्सपीरियंस के बारे में बताते हैं। अपने स्कूल के पहले दिन अपनी क्लास में घुसते ही नैन्सी ने दीवार पर लटकी हुई पेंटिंग्स देखी और अपनी माँ से पूछा कि ये खराब पेंटिंग्स किसने बनाई।
नैन्सी की माँ परेशान हो गई और उन्होंने उससे कहा कि वो सभी पेंटिंग्स बहुत सुंदर हैं और उसे इस तरह की बदतमीजी नहीं करनी चाहिए। लेकिन नैन्सी की टीचर उसकी बात समझ गई और उन्होंने बताया कि यहाँ सुंदर पेंटिंग्स बनाना जरूरी नहीं है, खराब और सुंदर बस लोगों के मन में होता है। किसी के लिए कोई चीज खराब हो सकती है तो किसी के लिए खूबसूरत। नैन्सी ये जवाब सुनकर बहुत खुश हुई और उसे ये समझ आ गया कि अगर वो खराब पेंटिंग्स बनाएगी तो उसे डांट नहीं पड़ेगी। इसके बाद नैन्सी ने कुछ टूटे हुए खिलौने उठाकर पूछा कि इन्हें किसने तोड़ा। उसकी माँ को उसका ये सवाल भी बेकार लगा, इसीलिए उन्होंने नैन्सी को चुप कराने की कोशिश की। मगर नैन्सी की टीचर ने उसे बताया कि खिलौने इतने नाजुक होते हैं कि उनका खेलते वक्त टूट जाना कोई बड़ी बात नहीं है। टीचर की बात सुनकर नैन्सी उन पर धीरे-धीरे भरोसा करने लगी, क्योंकि उसकी टीचर जल्दी गुस्सा नहीं होती थी। नैन्सी ये समझ गई कि गलतियां करने पर उसे डांट नहीं बल्कि नई चीजें सीखने को मिलेंगी। इसी से आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि अपने स्कूल का पहला दिन इतनी अच्छी तरह शुरू करने वाली लड़की अपनी बाकी की जिंदगी कितनी बेहतर तरीके से जीने वाली थी। अब यहाँ हम बात करेंगे 12 साल की कैरल की। एक दिन कैरल बहुत परेशान थी क्योंकि गर्मियों की छुट्टियों में उसके घर आई उसकी फेवरेट कजन अब वापस अपने घर जा रही थी। कैरल इतनी उदास थी कि उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो रोने वाली हो। ऐसी हालत में कैरल की माँ की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो अपनी बेटी को प्यार से गले लगाएं और उसे प्यार से समझाएं, लेकिन इसके बजाय कैरल की माँ ने उसे ये समझाना शुरू कर दिया कि किसी के जाने पर दुखी होने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जिंदगी में लोग इसी तरह आते हैं और वापस चले जाते हैं। ये सुनने में भले ही सही लगे, लेकिन एक बच्चे के लिए इतनी लॉजिकल बातों का कोई मतलब नहीं होता। बच्चों की फीलिंग्स को सीरियसली लेना बहुत जरूरी है, नहीं तो उनकी फीलिंग्स हर्ट होंगी और वो अपने माँ-बाप से दूरी बनाना शुरू कर देंगे। कैरल की माँ की नजरों में ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी, लेकिन कैरल की छोटी उम्र को देखते हुए उसके लिए ये फीलिंग्स बहुत बड़ी थी। वहीं अगर उसकी माँ उसे इस तरह समझाती कि उसे उदास या रोने की जरूरत नहीं है, उसकी कजिन अगले साल फिर आ जाएगी, तो शायद कैरल को बात ठीक से समझ आ जाती। इससे न सिर्फ उसका दुख कम होता बल्कि वो अपनी माँ के और भी करीब आ जाती। अब बारी आती है सात साल की एलिस की, जो अपनी दोस्त ली के साथ प्ले देखने जाने वाली थी। लेकिन तभी ली के स्कूल में एक जरूरी मीटिंग आ गई, इसीलिए वो एलिस से नहीं मिल पाई। ये जानकर एलिस बहुत दुखी हुई और एकदम चुपचाप बैठ गई। एलिस की माँ से उसकी उदासी देखी नहीं गई, इसीलिए वो उसके पास गई और उसे समझाया कि उसे परेशान होने की जरूरत नहीं है, ली और वो किसी और दिन भी मिल सकते हैं। इस तरह एलिस अपनी माँ की बात समझ गई।
अब हम आपको डेविड नाम के एक लड़के का एग्ज़ाम्पल देते हैं। डेविड के पिता नाइट शिफ्ट करते थे। एक दिन जब वो शॉपिंग करके घर लौटे तो उन्होंने देखा कि डेविड किसी बात को लेकर नाराज़ था। उन्होंने डेविड से पूछा कि वो इतने गुस्से में क्यों है? इस पर डेविड ने उन्हें जवाब दिया कि जब भी वो स्कूल से वापस आता है तो उसके पिता घर पर नहीं होते। उसे इस बात का बहुत बुरा लगता है। डेविड की बात सुनकर उसके पिता ने उससे कहा कि अच्छा हुआ उसने ये बात उन्हें बता दी। इसके बाद वो डेविड के साथ बाहर खेलने चले गए। यहाँ डेविड के पिता ने उसे कुछ भी समझाने की कोशिश नहीं की, बल्कि उन्होंने उससे केवल इतना कहा कि वो उसकी फीलिंग्स समझते हैं। पेरेंट्स कई बार ये भूल जाते हैं कि बच्चों को कोई बात समझाने से ज़्यादा उनकी बात समझनी ज़रूरी होती है। ऐसा ना होने पर बच्चों और माँ बाप के बीच झगड़े होते हैं। अब हम आपको हेलेन नाम की एक लड़की के बारे में बताते हैं। एक दिन हेलेन बहुत उदास होकर अपने स्कूल से घर लौटी। घर आते ही उसने अपनी माँ से कहा कि उसे एग्ज़ाम में कम मार्क्स मिले हैं और उसको पता है कि उसकी माँ ये जानकर उससे गुस्सा होंगी। मगर हेलेन की माँ ने उसे प्यार से समझाया कि उनके लिए उसके ग्रेड्स मैटर नहीं करते और कम मार्क्स आने से उन्हें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हेलेन फिर भी परेशान थी। उसने अपनी माँ से पूछा तो फिर आप हमेशा मेरे अच्छे मार्क्स ना आने पर नाराज़ क्यों होती हो? तब हेलेन की माँ ने जवाब दिया कि अच्छे मार्क्स लाने के लिए उन्होंने उसे कभी नहीं डांटा। वो खुद अपने मार्क्स देखकर डिसअपॉइंटेड है, इसीलिए वो उन्हें ब्लेम कर रही है। ये सुनकर हेलेन रोते हुए अपने कमरे में चली गई। अब यहाँ हेलेन की माँ की बातें सच थीं, मगर हेलेन को उन्हें सुनकर दुख हुआ था। यहाँ भी वही गलती हुई है जो पहले के एग्जाम्पल्स में हमने देखी, और वो है बच्चों के सामने लॉजिक का इस्तेमाल करना, जबकि बच्चों को लॉजिक से ज़्यादा प्यार से समझाने की ज़रूरत होती है। बच्चों के लिए सबसे बेहतर यह है कि उन्हें लॉजिक समझाने की बजाय उनके दुख में साथ दिया जाए और उन्हें बताया जाए कि उन्होंने ऐसी कोई गलती नहीं की जिसके लिए उन्हें दुखी होना पड़े। अच्छा बिहेवियर सिर्फ़ बच्चे ही नहीं, बल्कि बड़े भी अप्रिशिएट करते हैं। तो चलिए यहाँ हम आपको एक आखिरी एग्ज़ाम्पल देते हैं। मिसेस ग्राफ्टन अपने बैंक मैनेजर से थोड़ी अपसेट थी, क्योंकि वो हमेशा गुस्से में रहते थे और उनसे सही से बात भी नहीं करते थे। एक दिन मिसेस ग्राफ्टन को एक ज़रूरी फ़ाइल पर अपने मैनेजर के सिग्नेचर चाहिए थे। अपने मैनेजर के रूम में जाते ही मिसेस ग्राफ्टन ने उनसे कोई शिकायत करने की बजाय उन्हें समझाया कि वो कितना ज़्यादा काम करते हैं और उन्हें कितनी तकलीफों का सामना करना पड़ता है। इसकी वजह से उनका मूड तुरंत बदल गया और उनके चेहरे पर एक मुस्कान आ गई। उन्हें फील हुआ कि उनके काम की डिफिकल्टीज को किसी ने एक्नॉलेज तो किया। आखिर में उन्होंने मिसेस ग्राफ्टन की फ़ाइल पर बिना किसी सवाल जवाब के सिग्नेचर कर दिए। इस तरह हमने देखा कि कैसे बच्चों के साथ साथ बड़े भी अच्छा बिहेवियर पाकर हम्बल हो जाते हैं।
इस एपिसोड में अब तक हमने जाना कि किस तरह सही तरीके से अगर बच्चों को बात ना समझाई जाए तो उन पर गलत असर पड़ सकता है। इसके साथ ही लेखक द्वारा दी गई कई एग्जाम्पल्स की मदद से हमने माता पिता और बच्चों के बीच कम्युनिकेशन की कमी से होने वाली दिक्कतों को भी समझने की कोशिश की। अब हम आगे की चर्चा शुरू करते हैं और जानते हैं कि आखिर माता पिता और बच्चे आपस में बात करते वक्त परेशान क्यों हो जाते हैं और दोनों के बीच टेंशन क्यों होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि माता पिता बच्चों के सवालों को सही तरीके से समझ नहीं पाते, जिससे बच्चे उनके जवाबों से सेटिस्फाई नहीं होते। इसका नुकसान माता पिता और बच्चों के बीच के रिश्ते पर होता है। दोनों के बीच के रिश्तों में प्यार की जगह फ्रस्ट्रेशन आ जाती है और चीजें बिगड़ने लगती हैं। एक और एग्जाम्पल की मदद से हम आपको माता पिता और बच्चों के बीच के इस कम्युनिकेशन गैप को समझाने की कोशिश करेंगे। आठ साल का एक बच्चा था जिसका नाम था डेविड। एक दिन डेविड ने अपनी माँ से पूछा कि जब भी मैं कोई सवाल पूछता हूँ तो उसकी माँ उसके छोटे छोटे सवालों का इतना बड़ा जवाब क्यों देती है। दरअसल बात ये थी कि डेविड अगर अपनी माँ से कोई छोटा सा सवाल भी पूछता था तो उसकी माँ उसका जवाब बहुत घुमा फिरा कर या लेक्चर के साथ देती थी। इससे ये होता था कि डेविड अपनी माँ से बात करना ही बंद कर देता था और ये बात अपनी माँ को बताने के बजाय वो अपने दोस्तों से कहता था कि उसने अपनी माँ से कोई बात पूछनी ही बंद कर दी है, क्योंकि अगर वो उनसे कुछ पूछकर कोई काम करता था तो वो न सिर्फ काम करने के लिए मना कर देती थी बल्कि और भी दस तरह सुना देती थी। डेविड और उसकी माँ के बीच की बातचीत ऐसी हो गई थी जिसे वो दोनों खुद भी सुनना पसंद नहीं करते थे। ऐसा लगता था जैसे किसी फिल्म में हीरो डायलॉग बोल रहा हो और पब्लिक चुपचाप बैठी सुन रही हो। ना तो उनके पास हीरो को बीच में टोकने की परमिशन है और ना ही कोई सवाल पूछने की। इसका कारण ये नहीं था कि डेविड और उसकी माँ एक दूसरे से प्यार नहीं करते थे, बल्कि इसका कारण ये था कि उनके पास अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स की कमी थी, इसीलिए वो दोनों एक दूसरे की बात सुनना ही नहीं चाहते थे। माता पिता और बच्चों के बीच ये दोनों ही चीजें होना बहुत जरूरी होता है। इन दोनों चीजों से हमारा मतलब है कम्युनिकेशन स्किल्स यानी बात करने का तरीका, और दूसरा ये कि उन्हें एक दूसरे की बात सुनने की आदत डालनी चाहिए। ये बात भी ध्यान रखना जरूरी है कि हम दुनिया के बाकी लोगों से जिस तरह से बात करते हैं उस तरह अपने बच्चों के साथ बात नहीं कर सकते। हमें अपने बच्चों और बाकी दुनिया के बीच फर्क करना सीखना चाहिए। बाकी दुनिया के सामने आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स जैसी भी हों, वो आपके बच्चों के सामने काम नहीं आने वाली। बच्चों से बात करने के लिए आपको उनके लेवल पर जाकर कोशिश करनी होगी।
कनेक्शन के लिए कम्युनिकेशन। माता पिता और बच्चों के बीच कम्युनिकेशन कैसा नहीं होना चाहिए, ये तो हमने सीख लिया। लेकिन अच्छा कम्युनिकेशन कैसे किया जाए ताकि बच्चों के साथ आप एक कनेक्शन बना सकें, इसे हम एक एग्जाम्पल की मदद से समझेंगे। नौ साल का एरिक बहुत गुस्से में अपने स्कूल से घर लौटा। दरअसल उसकी क्लास आज पिकनिक पर जाने वाली थी, लेकिन अचानक बारिश होने की वजह से पिकनिक कैंसिल हो गई। ऐसे में अब एरिक के पिता के सामने दो तरीके थे जिनसे वो उससे बात कर सकते थे। पहला तरीका तो ये था कि वो एरिक से कहें कि मौसम खराब होना किसी के हाथ में नहीं है, ना ही कोई मौसम को बदलने से रोक सकता है, इसलिए एरिक का गुस्सा करना सही बात नहीं है। दूसरा तरीका ये था कि एरिक के पिता उससे ये कहें कि वो समझते हैं कि पिकनिक पर जाने का एरिक का कितना मन था और पिकनिक कैंसिल होने पर उसे कितना दुख हुआ होगा। इस तरह एरिक के पिता उसे कह सकते थे कि उसका गुस्सा करना सही था, क्योंकि अगर कोई पिकनिक जाने के लिए एक्साइटेड हो और बहुत दिनों से उसकी तैयारी भी कर रहा हो और अचानक मौसम खराब होने की वजह से वो कैंसिल हो जाए तो उसे दुख तो होगा ही। ऐसे में एरिक के पिता ने एक दूसरा तरीका अपनाया, जिसमें उन्होंने एरिक के गुस्से को दबाने के बजाय उसे निकलने दिया। ऐसा करने से एरिक का गुस्सा थोड़ी ही देर में अपने आप शांत हो गया। तो इस तरीके में आखिर ऐसा क्या था जो एरिक अपना सारा गुस्सा भूलकर एकदम पहले जैसा हो गया? <laughs> दरअसल जब बच्चे गुस्सा, दुख या डर जैसे बहुत ही स्ट्रॉन्ग इमोशंस फील कर रहे होते हैं, तब ना तो उनका किसी की बात सुनने का मन होता है और ना ही कुछ समझने का। उस सिचुएशन में वो अपनी फीलिंग भी किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहते। मगर अपने माता-पिता से बच्चे ये उम्मीद करते हैं कि जब वो ऐसी हालत में हों तो उनके माता-पिता उनके दुख को समझें। मान लीजिए कि आपका बच्चा आपके पास आए और बोले कि आज टीचर ने उसे बहुत ज्यादा डांटा, तो अगर आप उसे ये कहेंगी कि इसमें तुम्हारी ही कोई गलती होगी या आप भी अपने बच्चे को डांटना शुरू कर दें, तो इससे आपके और आपके बच्चे के बीच के रिश्ते खराब हो जाएंगे। इसलिए बेहतर यही होगा कि आप अपने बच्चे को ये कहें कि उसकी तकलीफ और दुख को आप समझते हैं और उसकी इज्जत करते हैं। सिर्फ इतनी सी बात कहने से न सिर्फ आपका बच्चा आपके करीब आएगा, बल्कि अगली बार वो अपने मन की बात आपसे खुलकर कह पाएगा। अब अगला एग्जाम्पल आठ साल की अनीता का है। एक दिन अनीता अपने स्कूल से घर वापस आकर कहती है कि उसे अब दोबारा कभी स्कूल नहीं जाना। अनीता की माँ समझ जाती हैं कि वो बहुत गुस्से में है, इसीलिए वो अनीता से पूछती हैं कि क्या वो अपनी परेशानी उनके साथ शेयर करना चाहेगी। तब अनीता अपनी माँ को बताती है कि वो एग्जाम दे रही थी और उसी बीच उसकी टीचर ने उसके हाथ से एग्जामिनेशन पेपर छीनकर उसे फाड़ दिया, क्योंकि उसकी टीचर को लगा कि अनीता चीटिंग कर रही है।
अनीता की माँ ने उसकी बात बहुत ध्यान से सुनी और बीच में कुछ भी नहीं बोला, क्योंकि वो जानती थी कि उनकी बेटी उनसे सिर्फ़ उसके इमोशन समझने की उम्मीद कर रही है। अनीता की माँ अपनी बेटी के साथ उसका दुख बांटने की कोशिश कर रही थी। सिर्फ़ थोड़े से प्यार और अंडरस्टैंडिंग की मदद से अनीता का गुस्सा शांत हो गया। अब हम बात करेंगे नौ साल के जेफरी की, जो स्कूल से बहुत ही उदास और थका हुआ घर आया। उसने घर आते ही अपनी माँ को बताया कि उसकी टीचर ने आज उसका दिन बहुत ही मुश्किल बना दिया था। जब उसकी माँ ने उससे इसके बारे में पूछा तो उसने उन्हें बताया कि कुछ बच्चे लाइब्रेरी में शोर मचा रहे थे, लेकिन जब टीचर ने पूछा कि कौन शोर कर रहा था तो कोई सामने नहीं आया, जिसकी वजह से सबको पनिशमेंट मिली। उसके बाद जेफरी ने अपनी टीचर से कहा कि वो शोर करने वाले बच्चों को ढूँढने में उनकी मदद कर सकता है, ताकि सभी बच्चों को परेशानी ना हो। जेफरी के ऐसा कहने पर उसकी टीचर का मूड थोड़ा ठीक हो गया और वो मुस्कुराने लगी। ये सुनकर जेफरी की माँ ने उसकी तारीफ़ बहुत की कि उसने बहुत समझदारी के साथ पूरी सिचुएशन को हैंडल किया। तो देखा आपने, इस तरह से अपने बच्चे की बात को सुनना, उसकी फीलिंग्स की रिस्पेक्ट करना और उनके थॉट्स को समझने की कोशिश करने से बच्चे खुद को अपने आप को माता पिता से दूर नहीं समझते। लेकिन आप अपने बच्चों के तब तक करीब नहीं आ पाएँगे जब तक आप उनकी बातों को सही तरीके से समझने की कोशिश न कर लें। अपने बच्चों की फीलिंग्स को जानने और समझने के लिए उन्हें ऑब्जर्व करना और उनकी बातों को ध्यान से सुनना बहुत ज़रूरी है। इसमें आपकी मदद आपके अंदर बैठा बच्चा कर सकता है। यानी जब भी आपको अपने बच्चे की बात समझने में कोई मुश्किल आए, तब आप अपने बचपन के दिनों को याद कीजिए। बचपन में जब आप गलतियाँ करते थे और तरह तरह की बातें सोचते रहते थे, उस वक्त कोई आपकी बात समझ नहीं पाता था। तब आप जैसा फील करते थे, वैसा ही आपके बच्चे आज फील करते हैं। अपने आप को बच्चों की जगह रखने से आपके लिए उनकी तकलीफ़ और उनकी बातें समझना और ज़्यादा आसान हो जाएगा। ये समझ लीजिए कि अपने बचपन में आप जो उम्मीद अपने माता पिता से किया करते थे, वही उम्मीद आपके बच्चे अब आपसे करते हैं। एक बार अगर आप ये बात समझ लें तो आप अपने और अपने बच्चों के बीच के रिश्ते को न सिर्फ़ बेहतर बना सकते हैं, बल्कि आप उनके अच्छे दोस्त भी बन सकते हैं। हम सभी ने अपने बचपन में वो दिन देखे हैं, जब हम किसी भी मामले में अपने साथ के दूसरे बच्चों के सामने खुद को उनसे कम नहीं देखना चाहते थे। हमारे बच्चे भी यही चाहते हैं कि हम उन्हें अपना बेस्ट देने में हमेशा मदद करते रहें। इसके लिए सबसे ज़रूरी बात यह है कि जब भी आप अपने बच्चों से बात कर रहे हों, तब बहुत सोच समझकर शब्दों का इस्तेमाल करें, क्योंकि बच्चे अपने माता पिता की हर बात को बहुत सीरियस ले लेते हैं। अगर आप अपने बच्चे से कोई भी बात गुस्से में या उदास होकर यूँ ही बोल देते हैं तो वो बात भी बच्चों के दिमाग पर काफ़ी गहरा असर छोड़ती है। बच्चे गुस्से में कही बात और शांत दिमाग से कही गई बातों में फ़र्क नहीं कर पाते। इसीलिए हो सकता है कि आपके बच्चे आपकी कही बातों का कोई गलत मतलब निकालकर उनको सच मान लें। तो बच्चों के सामने बात करते वक्त इस चीज़ का खास ध्यान रखें ये सावधानी किस तरह से रखी जा सकती है, इसकी चर्चा हम करेंगे। लेखक गिनौट ने अपनी इस किताब में आम बातचीत में इस्तेमाल किए जाने वाले कुछ शब्दों के बारे में बताया है, जिन्हें सुनकर हम इस बात को और अच्छे से समझ सकते हैं कि बच्चों के सामने कैसे शब्दों का इस्तेमाल करना चाहिए। तुम्हें बहुत बुरा लगा होगा, इससे तो तुम्हें बहुत गुस्सा आया होगा, तुम्हारी फीलिंग्स हर्ट हो गई होंगी, या आज तुम्हारा दिन बुरा था। ऐसी बातें किसी के भी दिल को हल्का कर सकती हैं और उसके दुख को भी कम कर सकती हैं। लेकिन आमतौर पर माता-पिता अपने बच्चों को परेशान देखकर ऐसी बातें नहीं कहते। उनकी सारी कोशिश अपने बच्चे की गलती ढूँढने में रहती है और यही सबसे बड़ी वजह है कि बच्चे अपने माता-पिता के साथ अपना दुख बांटने की कोशिश नहीं करते। इसके अलावा जब बच्चे बदतमीजी करते हैं तब माता-पिता को लगता है कि उनके बच्चे में ही कुछ गड़बड़ है, लेकिन असल में बच्चे जब भी बदतमीजी करते हैं तो कहीं ना कहीं वो अंदर से दुखी होते हैं। इसीलिए माता-पिता की ये जिम्मेदारी होनी चाहिए कि वो अपने बच्चों के बुरे बिहेवियर के पीछे छुपे उनके दर्द को पहचानें और उसे दूर करने की कोशिश करें। यहाँ हम आपको 12 साल के बेन की माँ का एग्जाम्पल देते हैं। एक दिन बेन की माँ जब थककर ऑफिस से घर लौटी तब बेन उनके पास आया और अपनी टीचर के बारे में कंप्लेंट करने लगा। उसने कहा कि उसकी टीचर उसे बहुत सारा होमवर्क देती हैं और आज भी उसके पास बहुत सारा होमवर्क है। वो इतने कम समय में अपना होमवर्क खत्म नहीं कर पाएगा। ये सुनकर बेन की माँ उससे गुस्सा हो गई और उस पर चिल्लाने लगी। वो कह रही थी कि उनके भी बॉस हैं जो उन्हें उसकी टीचर की तरह ही बहुत परेशान करते हैं, लेकिन वो उसके सामने उनकी शिकायत नहीं करती। बेन की माँ ने उसको डांटते हुए कहा कि वो खुद ही आलसी है और इसी वजह से अपना काम वक्त पर खत्म नहीं करता। अगर वो वक्त पर अपना काम खत्म करता तो आज इतना काम उसके पास नहीं रहता। अपनी माँ की बात सुनकर बेन बहुत नाराज हो गया और उसने रूम में जाकर दरवाजा बंद कर दिया। वो खाने के लिए भी बाहर नहीं आया। तब उसकी माँ खुद को इसके इस बिहेवियर का जिम्मेदार मानने लगी। अब यहाँ गलती दोनों की थी। अगर बेन शिकायत करने के बजाय अपना दुख अपनी माँ से कहता और उसकी माँ भी उसे डांटने के बजाय उसकी तकलीफ को समझने की कोशिश करती तो दोनों के बीच इतना झगड़ा नहीं होता। ये बात बेन की माँ समझ गई और उन्होंने फिर कभी बेन से गुस्से से बात नहीं की। उस दिन के बाद से बेन की माँ उससे बहुत ही पोलाइटली बात करने लगी और हमेशा उसकी परेशानी समझने की कोशिश करती रही। लेकिन आमतौर पर माता-पिता और बच्चे दोनों ही अपनी फीलिंग्स अच्छी तरह नहीं बता पाते। इसकी दो वजह होती हैं। पहली तो ये कि कभी हमें ये सिखाया ही नहीं जाता कि अपनी फीलिंग्स शेयर करना न सिर्फ जरूरी है बल्कि उन्हें बताने का एक तरीका भी होता है।
दूसरी वजह यह है कि कभी-कभी हमें ये भी पता नहीं चल पाता कि आखिर हम फील क्या करते हैं। ऐसी सिचुएशन में जहाँ बच्चे अपनी फीलिंग्स समझ नहीं पाते और अगर समझ भी जाएँ तो उन्हें एक्सप्रेस नहीं कर पाते, तब बच्चे चिड़चिड़े होने लगते हैं और अपनी प्रॉब्लम्स के लिए किसी ना किसी को ब्लेम करते रहते हैं। वो कहते हैं ना कि बच्चे तो आखिर बच्चे ही होते हैं, उन्हें नहीं पता होता कि अपनी फीलिंग्स कैसे एक्सप्रेस करनी चाहिए। इसी वजह से वो परेशान होकर गलत बिहेव करने लगते हैं। लेकिन माँ बाप तो अपने बचपन को अच्छे से जी कर आए हैं। उन्हें कम से कम ये समझना चाहिए कि अगर उनके बच्चे किसी बात से दुखी हैं, जिसकी वजह से वो खराब बिहेवियर कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि कोई ना कोई बात उनके दिल में जरूर है जिसे वो खुलकर बता नहीं पा रहे। जबकि इसका उल्टा होता है। माता पिता अक्सर बच्चों को ये समझाने लग जाते हैं कि उन्हें कैसा बिहेव करना चाहिए और कैसा नहीं। इससे बच्चों में अपने माता पिता के लिए गुस्सा बढ़ जाता है और उनके सोचने समझने की शक्ति और भी कम हो जाती है। अब जब तक उनका गुस्सा शांत नहीं हो जाता, तब तक वो ठीक से बिहेव नहीं कर पाएँगे। ये बात समझे बिना माता पिता कभी भी अपने बच्चों के मन की बात नहीं समझ पाएँगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ बच्चों को ही अच्छे से समझने की जरूरत है। कई बार बड़े भी अपने मन की बात खुलकर नहीं कह पाते, इसीलिए उनसे भी प्यार से बात करके उनके दिल का हाल जानने की जरूरत होती है। अब हम आपको दो लोगों के बीच होने वाली बातचीत का एग्जाम्पल देकर इस बात को और अच्छे से समझाने की कोशिश करते हैं। एक बार एक आदमी ने कुछ लोगों से पूछा कि मान लीजिए आज आपका दिन खराब है, एक तरफ आपका फोन बज रहा है और दूसरी तरफ आपके बच्चे रो रहे हैं, इसी चक्कर में आपका टोस्ट जल जाता है। तब आपके पति या पत्नी आपसे ये कहें कि अब तक आप एक टोस्ट बनाना भी नहीं सीखे, तो इस पर आप कैसे रिएक्ट करेंगे? चलिए इस सवाल पर कुछ लोगों का रिएक्शन जानते हैं। रिएक्शन देने वाला पहला व्यक्ति थोड़े गुस्से वाले नेचर का है, इसी वजह से उसका जवाब था कि मैं उसके मुंह पर टोस्ट फेंक कर मारूंगा। दूसरा व्यक्ति जो एक महिला है, उन्होंने सवाल पर रिएक्ट करते हुए कहा कि मैं उससे कहूंगी कि तुम अपना टोस्ट खुद बना लिया करो। तीसरे व्यक्ति ने जवाब दिया कि मुझे इतना बुरा लगेगा कि मैं रो पड़ूंगा। अब जिस आदमी ने ये सवाल पूछा था वो इन तीनों के जवाब सुनने के बाद फिर से कहता है कि अगर ये जवाब आपके पार्टनर आपको दें तो आपको कैसा फील होगा? तीनों एक ही जवाब देते हैं कि उन्हें गुस्सा आएगा और अपने पार्टनर से नाराज हो जाएंगे या शायद नफरत करने लगेंगे। अब सवाल पूछने वाले ने दोबारा एक सवाल पूछा कि क्या आप इसके बाद भी उन्हें नया टोस्ट बनाकर देंगे? गुस्से वाले पहले व्यक्ति ने जवाब दिया कि हाँ, मैं टोस्ट बना दूंगा अगर मुझे उसमें जहर मिलाने का मौका मिल जाए तो। अब सवाल पूछने वाले ने पूरी सिचुएशन को बदल दिया और कहा कि मान लीजिए आपने टोस्ट जला दिया और आपके पार्टनर ने गुस्सा करने के बजाय आपसे ये कहा कि जरूर आज आपका दिन खराब रहा होगा, इसी वजह से आप किसी काम में ध्यान नहीं लगा पा रहे या पा रही। अब आपका इस पर कैसा रिएक्शन होगा?
तब सबने यही जवाब दिया कि अगर उनका पार्टनर उन्हें ताना मारने या गुस्सा करने के बजाय प्यार से उनकी परेशानी समझेगा कि हो सकता है कि उनके साथ कुछ बुरा हुआ हो, इसलिए उनसे गलती हुई, तो सीधी सी बात है कि सबको अच्छा ही लगेगा। इस पर सवाल पूछने वाले ने इसका कारण जानना चाहा कि आखिर ऐसा क्यों होता है, क्योंकि दिन तो आपका अभी भी खराब ही चल रहा है, क्या अब वो आपके लिए मैटर नहीं करता? इस पर सबने यही कहा कि उनका मूड तो अभी भी खराब है, लेकिन अब उनको उतना बुरा फील नहीं होगा। इसकी वजह यह है, अगर कोई हमें बेवजह किसी बात के लिए ब्लेम ना करे तो हमें ज्यादा अच्छा फील होता है। अब यहाँ एक और सवाल आता है जिसमें एक तीसरा सिनेरियो दिया जाता है। मान लीजिए टोस्ट जलने के बाद अगर आपका पार्टनर आपके पास आए और आपसे ये कहे कि चलो मैं तुम्हें सिखाता हूँ या सिखाती हूँ कि टोस्ट कैसे बनाते हैं, तो अब इस पर आप क्या रिएक्शन देंगे? इस पर एक व्यक्ति ने जवाब दिया कि ये तो पहले से भी बुरा है, क्योंकि अब मुझे डम जैसा फील हो रहा है। अब सोचने वाली बात यह है कि इस इंसिडेंट से हम ऐसा क्या सीखते हैं जिसका इस्तेमाल हम बच्चों के साथ उनकी फीलिंग्स को समझने के लिए कर सकते हैं। पहले व्यक्ति को ये समझ आ गई और उसने जवाब दिया कि मुझे आपकी बात समझ में आ गई। मैं हमेशा अपने बच्चों से कहता हूँ कि अब वो बड़े हो गए हैं, इसीलिए उन्हें अब छोटे-छोटे कामों के लिए मदद की जरूरत नहीं है। उन्हें मेरी इन बातों पर जरूर गुस्सा आता होगा। दूसरा व्यक्ति कहता है कि मैं हमेशा अपनी बेटी से कहता हूँ कि लाओ मैं तुम्हें ये काम करके दिखाता हूँ। ये सुनकर भी उसे गुस्सा ही आता होगा। तीसरे व्यक्ति ने जवाब दिया कि मुझे तो खुद बचपन से अपनी बुराई सुनने की आदत पड़ गई थी, इसी वजह से अपने बच्चों से भी मैं वैसे ही बात करती थी जैसी मेरी माँ मुझसे किया करती थी। लेकिन अब मैं समझ गई कि मुझे अपने बच्चों को कैसे ट्रीट करना है। इसके बाद ये सवाल पूछा गया कि इस टोस्ट स्टोरी से हमने क्या सीखा? इस पर तीनों ने जवाब दिया कि हम इस स्टोरी से यही सीखते हैं कि हमें अपने बच्चों की तकलीफ समझने की जरूरत है, ना कि उन्हें ज्ञान देने की या खुद आगे बढ़कर उनकी गलती सुधारने की। ये पूरी बातचीत सुनकर आपको अब तक ये समझ तो आ ही गया होगा कि अपने बच्चों से बात करते वक्त सही शब्दों का इस्तेमाल करना कितना जरूरी होता है और गलत शब्दों का इस्तेमाल करने पर चीजें कितनी बिगड़ सकती हैं। बातचीत के principles. Between parent and child book summary के पिछले एपिसोड में हमने आपको कई एग्जाम्पल्स की मदद से ये समझाने की कोशिश की कि बच्चों और माता-पिता के बीच बातचीत किन वजहों से खराब हो सकती है और उन्हें कैसे बेहतर बनाया जा सकता है। तो चलिए अब इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं माता-पिता और बच्चों के बीच की बातचीत के कुछ प्रिंसिपल्स के बारे में। जब बच्चे किसी बारे में बात करते हैं या करना चाहते हैं तब ज़रूरी नहीं कि आप उसका जवाब दें। आप बस उस रिलेशनशिप को ध्यान में रखकर उसका जवाब दें, जिस पर यह सवाल इम्प्लाइड है। ये सुनने में थोड़ा मुश्किल लग सकता है, लेकिन आपको एक एग्ज़ाम्पल की मदद से इसे समझने में आसानी होगी। एक बार एक छह साल की बच्ची, जिसका नाम फ्लोरा था, उसने अपने माता पिता से ये कंप्लेंट की कि उसे अपने भाई के मुकाबले बर्थडे पर कम गिफ्ट मिलते हैं। इस पर फ्लोरा की माँ ने उससे ये नहीं कहा कि ऐसा नहीं है या फिर वो अब से इस बात का ध्यान रखेंगी, क्योंकि वो जानती थी कि बात ये नहीं है कि किसको ज़्यादा गिफ्ट मिल रहे हैं और किसको कम, बल्कि बात यह है कि फ्लोरा को कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि उसके माता पिता उसके भाई से ज़्यादा प्यार करते हैं और उससे कम। इसीलिए अब फ्लोरा की माँ ने उससे ये पूछा कि क्या उसे ये लगता है कि उसके माता पिता उसके भाई से उससे ज़्यादा प्यार करते हैं? इतना कहने के बाद फ्लोरा की माँ ने उसके जवाब का इंतज़ार किए बिना ही जल्दी से उसे गले लगा लिया। फ्लोरा की माँ के ऐसा करते ही उसके मन से उसके माता पिता को लेकर सभी कंप्लेंट्स तो खत्म हो ही गईं, मगर साथ ही एक ऐसी आर्गुमेंट भी खत्म हो गई जो अगर एक बार शुरू हो जाती तो कभी खत्म नहीं हो पाती। ये आर्ग्यूमेंट न सिर्फ़ फ्लोरा और उसकी माँ के बीच दूरी पैदा कर देती, बल्कि फ्लोरा के दिमाग में भी हमेशा के लिए ये बात बैठ जाती कि उसके माता पिता उससे इतना प्यार नहीं करते जितना वो उसके भाई से करते हैं। अब यहाँ ये बात समझने वाली है कि बच्चों के ज़्यादातर सवाल सिर्फ़ ये जानने के लिए होते हैं कि उनके माता पिता उनसे कितना प्यार करते हैं। इसलिए अगर आपके पास बच्चों के सवालों के जवाब ना भी हों, तब भी अगर आप उन्हें ये जता दें कि आप उनसे बहुत प्यार करते हैं तो इससे बहुत सी प्रॉब्लम्स सॉल्व हो सकती हैं। बच्चों को किसी लॉजिक या किसी काम के पीछे की वजह जानने की इतनी इच्छा नहीं होती, जितनी अपने माता पिता की आँखों में प्यार देखने की होती है। इसलिए ये ज़रूरी नहीं कि हर बार आप अपने बच्चों के सवालों का जवाब समझदारी या लॉजिक के साथ दें, बल्कि आप बिना कोई जवाब दिए भी अगर उन्हें गले लगा लें या उन्हें ये बताएँ कि आप उनसे बहुत प्यार करते हैं तो उनका मूड ठीक हो जाएगा। इसके साथ ही बच्चों के साथ आपका रिश्ता भी और बेहतर होता जाएगा। जब आपका बच्चा आपसे किसी बारे में बात करता है तो अच्छा होगा अगर आप उससे उस बारे में बात ना करके उससे जुड़ी उसकी फीलिंग्स के बारे में बात करें। इससे इस तरह समझिए कि एक दिन ग्लोरिया, जिसकी उम्र सात साल है, बहुत उदास होकर घर आई। उसने अपने पिता को बताया कि कैसे कुछ लड़कों ने उसकी दोस्त को बारिश के पानी से भरे गड्ढे में गिरा दिया। तब उसके पिता ने उससे कोई सवाल नहीं किया और उससे बस इतना कहा कि वो ये जानकर बहुत दुखी हैं और उन लड़कों से नाराज़ हैं जिन्होंने उसकी दोस्त के साथ ऐसा किया।
ग्लोरिया ने भी अपने पिता की बात पर हाँ में सिर हिलाया। अब उसके पिता ने उससे पूछा कि क्या उसे ऐसा लगता है कि किसी दिन कोई उसे भी ऐसे गड्ढे में गिरा सकता है? यहाँ ग्लोरिया के पिता ने अपनी बेटी के मन के डर को तुरंत पहचान लिया। उन्होंने उसे दबाने के बजाय उसकी फीलिंग्स को बाहर आने का मौका दिया। अपने पिता की ओर से की गई इस पहल को समझते हुए ग्लोरिया ने भी खुलकर अपने डर के बारे में उन्हें बताया। इसका नतीजा ये हुआ कि उसके पिता अब ये बात अच्छे से जानने लगे थे कि उनकी बेटी किन बातों से डरती है और उसे किन चीजों से खतरा महसूस होता है। इसलिए बच्चे जब भी कोई शिकायत या सवाल करें तो उनसे और ज्यादा सवाल जवाब करके उन्हें परेशान करने के बजाय आप उनके मन की फीलिंग्स को समझने की कोशिश कीजिए। आप ये पता लगाने की कोशिश कीजिए कि आखिर उन्हें इस तरह की बातें करने की क्या जरूरत पड़ी। अब हम आपको एक और उदाहरण देते हुए इस बात को समझाने की कोशिश करते हैं। एक दिन 10 साल का हेरोल्ड बहुत खराब मूड लेकर अपने स्कूल से अपने घर आया। उसने आते ही अपनी माँ को बताया कि आज उसकी टीचर ने उसे पूरी क्लास के सामने झूठा कहा और सबके सामने उसे बहुत बुरी तरह डांटा क्योंकि वो अपना होमवर्क करना भूल गया था। इतना सुनते ही हेरोल्ड की माँ ने अपने बच्चे का दुख बांटने के लिए उससे कहा कि उन्हें अफसोस है कि आज उसका दिन बहुत खराब था। अब यहाँ हेरोल्ड की माँ के पास ये ऑप्शन भी था कि वो अपने बच्चे को डांट सकती थी कि उसने अपना होमवर्क क्यों नहीं किया, या ये कह सकती थी कि होमवर्क ना करने की वजह से डांट पड़ना कोई बुरी बात नहीं है। ऐसा कहने पर हो सकता था कि हेरोल्ड अगली बार से अपना होमवर्क पूरा कर ले, लेकिन वो फिर कभी अपनी माँ को अपना दुख नहीं बता पाता। मगर जब हेरोल्ड की माँ ने उसका दुख बांटने की कोशिश की तो इससे हेरोल्ड का थोड़ा अच्छा फील हुआ। उसे ये फील होने लगा कि दुनिया में कोई है जो उसकी हर बात समझता है, कोई ऐसा है जो ये समझने की कोशिश करता है और उसे भरोसा दिलाता है कि जैसा उसके साथ हो रहा है वो कोई बुरी बात नहीं है, बल्कि ऐसा सबके बचपन में होता है। इसलिए ये बात हंड्रेड परसेंट सही है कि अपने बच्चों से सही तरीके से बात करने का सबसे जरूरी रूल ये है कि हम उनकी फीलिंग को समझने की कोशिश करें और ये समझें कि बच्चे जो भी कहते हैं उसके पीछे की वजह क्या हो सकती है। मान लीजिए कोई बच्चा अपने माता-पिता से ये कहे कि उसे मैथ समझ में नहीं आती और जवाब में उसके माता-पिता उसे ये बताने लग जाएं कि तुम खुद ही बेवकूफ हो, तो अब वो किस तरह रिएक्ट करेगा? सीधी सी बात है, ऐसे में बच्चा अपने माता-पिता से और ज्यादा दूर होता जाएगा। ऐसी सिचुएशन से डील करने का यही तरीका है कि बच्चों के दुख में भागीदार बना जाए और उन्हें ये फील करवाया जाए कि वो अकेले नहीं हैं। बच्चों को ये कहने के बजाय कि वो बेवकूफ हैं, आप ये भी कह सकते हैं कि हाँ, मैथ्स वाकई में बहुत मुश्किल सब्जेक्ट है और हमें भी अपने बचपन में इसे समझने में बहुत मुश्किल होती थी। अगर माँ-बाप अपने बच्चों पर अपनी उम्मीदों का बोझ डालते जाएंगे तो बच्चे उसे उठाने की पूरी कोशिश करेंगे और एक दिन उन्हीं उम्मीदों के बोझ के नीचे दब जाएंगे।
और अगर इस वजह से बच्चे उन उम्मीदों को पूरा नहीं कर पाए तो वो खुद को बेवकूफ़ और निकम्मा समझने लगेंगे। तब उनके माता पिता चाहे जितनी कोशिश कर लें, लेकिन उन्हें उस फीलिंग से बाहर नहीं निकाल पाएँगे। इसलिए बेहतर यही है कि आप बच्चों पर अपनी उम्मीदों का भार डालने के बजाय उनकी फीलिंग्स को समझने की कोशिश करें, उनके साथ उनका दुख बांटें और उनके सबसे अच्छे दोस्त बनने की कोशिश करें। यहाँ हम आपको एक एग्ज़ाम्पल देते हैं। चार्ल्स नाम का बच्चा अपने पिता से कहता है कि मैं स्टूपिड हूँ। उसके पिता उसे जवाब देते हुए कहते हैं कि ऐसा बिल्कुल नहीं है और वो बहुत ही समझदार बच्चा है। उसके पिता ने उसे याद दिलाया कि जब वो कैंप गया था तो वहाँ उसके टीचर्स ने उन्हें खुद बताया था कि वो वहाँ सबसे समझदार बच्चा था। इस पर चार्ल्स ने कहा कि उसके दोस्त हमेशा उसे स्टूपिड कहकर बुलाते हैं। चार्ल्स के पिता ने उसे समझाने की कोशिश की कि शायद उसके दोस्त मज़ाक में ऐसा कहते होंगे, लेकिन चार्ल्स किसी भी हालत में उनकी बात मानने को तैयार नहीं था। उसने फिर से अपनी बात पर ज़ोर देते हुए कहा कि स्कूल में उसके मार्क्स भी इसीलिए अच्छे नहीं आते क्योंकि शायद वो एक बेवकूफ़ लड़का है। चार्ल्स के पिता ने उसे समझाया कि मार्क्स कम आने से कोई बेवकूफ़ नहीं बन जाता, लेकिन अगर उसे अच्छे मार्क्स चाहिए तो इसके लिए उसे थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी होगी। मगर चार्ल्स के पिता चाहे उसे कितना ही समझा ले, लेकिन चार्ल्स उनकी बात मानने को तैयार ही नहीं था। वो बार बार ये कहता गया कि मैं स्टूपिड हूँ, मैं जानता हूँ। आखिर में चार्ल्स के पिता उससे इरिटेट होने लगे और उन्होंने चिल्लाकर चार्ल्स से कहा कि मैं कह रहा हूँ ना, तुम स्टूपिड नहीं हो। अब जरा यहाँ ध्यान दें कि जब कोई बच्चा अपने मन में अपनी वो इमेज बना चुका होता है जो हम जानते हैं कि गलत है, तो हम उसे एकदम से नहीं बदल सकते। उनके खुद के बारे में नेगेटिव व्यूज हमारे बार बार मना करने से नहीं बदलने वाले। हमारी तरफ़ से उनके लिए सबसे सही मदद उन्हें ये जताना है कि हम उनकी फीलिंग्स को समझते हैं। अब हम आपको एक और एग्ज़ाम्पल देते हैं। इवान नाम का एक छोटा बच्चा अपने पिता से कहता है कि वो स्टूपिड है। इस पर उसके पिता उससे कहते हैं कि वो इसकी फीलिंग्स को समझ सकते हैं कि वो अपनी क्लास में पढ़ाई को लेकर कितना ज़्यादा सफ़र करता होगा, उसे कितना बुरा फील होता होगा जब उसके किसी सवाल का जवाब देने पर उसकी पूरी क्लास उस पर हंसती होगी। इसके बाद इवान के पिता उसे बताते हैं कि उनकी नज़रों में वो बिल्कुल नॉर्मल है और बस पैरानॉइड फील कर रहा है। ये सुनकर इवान खुद को अपने पिता की बातों से रिलेट कर पाता है। अब भले ही उस पर इन बातों का जल्दी कोई असर ना हुआ हो, लेकिन उसके मन में ये बात बैठ गई कि वो खुद के बारे में सोच रखता है। उसके दिमाग में अब ये बात आएगी कि जब उसके पिता जो उसे इतना समझते हैं और वो कह रहे हैं कि वो स्टूपिड नहीं है, तो शायद वो अपने बारे में गलत सोच रहा है। जब एक बच्चा अपने पेरेंट्स से ये कहे कि उसका लक अच्छा नहीं है, तो इस पर कोई स्टेटमेंट नहीं दिया जा सकता। ऐसे टाइम पर उनसे सिर्फ़ उनकी फीलिंग्स के बारे में बात करना और उन्हें समझने की कोशिश करना ही काफ़ी है, ताकि बच्चे खुद के बारे में अच्छा फील करें।
मिक्स्ड फीलिंग्स और मिक्स्ड मैसेजेस। बच्चों का मन बहुत चंचल होता है, जो किसी एक जगह पर टिक नहीं पाता। यही वजह है कि बच्चे अपने माता पिता के बारे में भी तरह तरह की फीलिंग्स रखते हैं। एक वक्त पर वो अपने माता पिता को बहुत अच्छा समझते हैं तो दूसरे ही सेकंड वो अपने माता पिता को बुरा भी समझते हैं। बच्चों के दिमाग में किसी भी चीज को समझने या उसके बारे में सोचने का कोई तरीका नहीं होता। इसी वजह से उनके दिमाग में एक साथ दो तरह के थॉट्स आना बहुत ही आम बात है। यही चीज ज्यादातर माता पिता को पसंद नहीं होती। दरअसल माता पिता ये चाहते हैं कि उनके बच्चे उनके बारे में हमेशा वही सोचें जो वो अपने बच्चों से सोचने की उम्मीद करते हैं। लेकिन बच्चों के दिमाग पर कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, इसलिए बच्चे वही सोचते हैं जो उन्हें ठीक लगता है। इसका मतलब ये नहीं है कि बच्चे अपने माता पिता की इज्जत नहीं करते या उनसे प्यार नहीं करते। असल में बच्चों का दिमाग बना ही इस तरह से है कि उसमें दो आपस में टकराने वाले थॉट्स एक साथ आने लगते हैं। मगर इसको लेकर माता पिता के गुस्सा होने से ज्यादा इस बात पर ध्यान देना है कि वो अपने बच्चों को ये फील कराएँ कि अपने दिमाग में दो तरह के थॉट्स रखना नॉर्मल है। बच्चों के ऐसे बिहेवियर पर उनसे नाराज होने या उनकी बुराई करने की बजाय उन्हें समझने की कोशिश कीजिए। ये बच्चों को उनके थॉट्स के बारे में नॉर्मल फील कराने में हेल्प करता है और उन तक ये बात पहुंचाने में भी मदद करता है कि उनकी मिक्स्ड अप फीलिंग्स बहुत ही नॉर्मल हैं। असल में माता पिता बच्चों का असली कॉन्फिडेंस होते हैं, इसलिए जब बच्चों के माता पिता उन्हें किसी चीज का भरोसा देते हैं तो बच्चों को ये यकीन हो जाता है कि वो कुछ भी गलत नहीं कर रहे। इसी को देखते हुए हम आपको ये सलाह देते हैं कि आप बच्चों को ये भरोसा दिलाएँ कि वो जैसा भी सोच रहे हैं वो बहुत नॉर्मल है, क्योंकि माता पिता ही हैं जिनकी बात का भरोसा करना बच्चों के लिए सबसे आसान होता है। ये बात तो हम सभी बहुत अच्छे से जानते और समझते हैं कि जहां बहुत ज्यादा प्यार होता है वहां थोड़ी बहुत नफरत होने की संभावना भी बनी रहती है। यही रूल और भी कई दूसरे तरह के इमोशंस के साथ लागू होता है। यानी जिस तरह हमारे अंदर प्यार और नफरत एक साथ रहते हैं, उसी तरह तारीफ और जलन भी एक साथ रह सकते हैं। इसी के साथ दोस्ती और दुश्मनी, सक्सेस और चिंता भी साथ साथ चलते हैं। इसलिए ये बात जानना और बच्चों को बताना बेहद जरूरी है कि वो हमेशा दिमाग में पॉजिटिव थॉट्स नहीं रख सकते, बल्कि कई बार उनके दिमाग में नेगेटिव थॉट्स भी आ सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि कभी कभी उनके दिमाग में पॉजिटिव और नेगेटिव थॉट्स एक साथ आएं। बच्चों को ये बात अच्छे से समझ आनी चाहिए कि उन्हें अपने थॉट्स को लेकर शर्मिंदा होने या चिंता करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि ऐसे थॉट्स दिमाग में आना बहुत ही नॉर्मल होता है और ऐसा सिर्फ उनके साथ नहीं बल्कि सबके साथ होता है। इन फीलिंग्स को एक्सेप्ट कर पाना इतना आसान नहीं होता।
हमारे बचपन में हमें इसका बिल्कुल ऑपोजिट सिखाया गया था कि नेगेटिव थॉट्स को हमें एक्सेप्ट नहीं, अवॉइड करना चाहिए। लेकिन अब ये बात लोगों को समझ आने लगी है कि किसी के दिमाग में हमेशा पॉजिटिव थॉट्स ही नहीं रह सकते, क्योंकि हमारा दिमाग किसी भी तरह के थॉट्स को खुद कंट्रोल नहीं कर सकता। ज़्यादा से ज़्यादा हम नेगेटिव थॉट्स की वजह से होने वाले नुकसान को कम करने की या उसे रोकने की कोशिश ही कर सकते हैं। लेकिन नेगेटिव थॉट्स को दिमाग में आने से रोकना एक बेकार कोशिश साबित होगी, क्योंकि अपने आसपास हम जैसी भी चीज़ें देखते हैं, उन्हीं का असर हमारे दिमाग पर पड़ता है। हम ये खुद तय नहीं कर सकते कि हम अपने आसपास सिर्फ़ पॉजिटिव चीज़ें ही देखें, इसलिए कई बार हमारा सामना नेगेटिव चीज़ों से भी होता है। यही वजह है कि पॉजिटिव चीज़ों के साथ साथ नेगेटिव चीज़ें भी हमारे दिमाग में घुस जाती हैं। इसलिए किसी भी तरह की फीलिंग को ज़बरदस्ती रोकना या उसकी वजह से बुरा फील करना और अपने आप को गलत समझना बिल्कुल भी सही नहीं है। ऐसा करने से आप न सिर्फ़ अपना कॉन्फिडेंस गिराएँगे, बल्कि आपके अंदर दिमाग से जुड़ी कई सारी परेशानियाँ भी पैदा होने लगेंगी। इमोशंस को फील करना इंसानों की बहुत बड़ी कैरेक्टरिस्टिक है। जैसे मछली पानी में तैरती हैं, चिड़ियाँ उड़ती हैं, वैसे ही इंसान हर चीज़ फील करता है। कभी हम खुश होते हैं तो कभी दुखी। ऐसी बहुत सी फीलिंग्स हैं जिन्हें हम फील कर सकते हैं। यहाँ से चीज़ समझने की ज़रूरत है कि किसी भी तरह की चीज़ों को फील करना बहुत ही नॉर्मल है। हमारा दिमाग इन फीलिंग्स को कंट्रोल कर ही नहीं सकता। ज़्यादा से ज़्यादा हम ये कर सकते हैं कि इन फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के ऊपर थोड़ा कंट्रोल करने की कोशिश करें। यानी हम अपने आप को दुखी होने से तो नहीं रोक सकते, लेकिन अपना दुख किसी और के सामने बताने से खुद को ज़रूर रोक सकते हैं। अब सवाल ये आता है कि हमें किस तरह की फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना चाहिए और किस तरह की नहीं। यही सवाल सबसे ज़रूरी है, जिसका जवाब हमें ढूंढना है। हमें कौन सी फीलिंग्स एक्सप्रेस करनी चाहिए और कौन सी नहीं, इसका जवाब हम तब तक नहीं ढूंढ सकते जब तक हम अपनी फीलिंग्स का पूरी तरह से एक्सपीरियंस ना कर लें। ज़्यादातर लोगों के साथ यही होता है कि वो समझ ही नहीं पाते कि उन्हें कैसा फील हो रहा है। असल में ये उनकी गलती होती भी नहीं है, क्योंकि उन्हें बचपन से यही सिखाया जाता है कि अगर उन्हें डर लगे तो उन्हें बहादुर बनना चाहिए और अगर रोना आए तो अपने आप को रोने से रोक देना चाहिए। जबकि सच्चाई ये है कि एक व्यक्ति के अंदर जितनी भी तरह के बेसिक इमोशंस होते हैं, उसे उन्हें पूरी तरह से एक्सपीरियंस करके देखना चाहिए। जी, करके देखने से हमारा मतलब ये है कि हर व्यक्ति को ये देखना चाहिए कि डर लगने पर उसे कैसा लगता है या गुस्सा आने पर कैसा फील होता है। जब तक आप इन बेसिक इमोशंस को पूरी तरह से एक्सपीरियंस नहीं करेंगे, तब तक आप उन पर रिएक्ट कैसे करना है ये भी नहीं सीख पाएँगे।
हमें कई बार सिर्फ ये सलाह दी जाती है कि चाहे जिंदगी में जो भी हो, हमें हमेशा खुश रहना चाहिए, जबकि ऐसा पॉसिबल है ही नहीं। हमारे दिमाग में अलग-अलग तरह के इमोशंस आते रहते हैं, इसलिए जिस तरह के इमोशन हमारे दिमाग में हो, हमें वैसे ही एक्सपीरियंस करने की कोशिश करनी चाहिए। इस तरह हर इमोशन को अच्छे से एक्सपीरियंस करने की कला को इमोशनल एजुकेशन का नाम देते हैं। इमोशनल एजुकेशन बच्चों के लिए ही नहीं, बल्कि हर एक इंसान के लिए बहुत जरूरी है। बच्चों की फीलिंग्स को समझना। पिछले एपिसोड में हमने जाना कि बच्चों के लिए अपनी जिंदगी के हर इमोशन को अच्छी तरह एक्सपीरियंस करना बहुत जरूरी होता है। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई हमेशा के लिए खुश रहे या सिर्फ अच्छी चीजों के बारे में ही सोचता रहे। गुस्सा, डर और परेशान रहना लोगों के नॉर्मल बिहेवियर का हिस्सा होता है। इसलिए बच्चों का अपने हर इमोशन को अच्छे से समझना और उन्हें अपने मन में जगह देना बहुत जरूरी होता है। ऐसे में माता-पिता की ये जिम्मेदारी होती है कि वो बच्चों को बताएं कि उनके दिमाग में क्या चल रहा है। अब तक हम ये तो समझ चुके हैं कि बच्चों का दिमाग खाली कागज के जैसा होता है, जिसमें उनके माता-पिता जो चाहे लिख सकते हैं। बच्चे अपने आप को आईने में देखने के बाद ही ये समझ पाते हैं कि उनकी शक्ल कैसी है, उनकी आंख, नाक और कान कैसे दिखते हैं। ये भी उन्हें खुद को आईने में देखने के बाद ही समझ आता है। इसी तरह फीलिंग्स के मामले में माता-पिता को भी बच्चों के लिए एक आईने का काम करना होता है। जैसे आईना बच्चों को उनकी शक्ल के बारे में बताता है, वैसे ही माता-पिता उन्हें ये बता सकते हैं कि वो कैसा फील करते हैं। यानी कोई बच्चा अगर अपने माता-पिता से कोई कंप्लेंट करे या किसी और चीज के बारे में बात करे, तो माता-पिता उस बात के पीछे छुपी फीलिंग्स को समझकर अपने बच्चों को ये बताएं कि उन्हें ऐसा क्यों लगा। माता-पिता की मदद से बच्चे जितनी ज्यादा जल्दी अपनी फीलिंग्स को समझने की आदत डाल लेंगे, उतनी ही जल्दी उन्हें अपनी खराब फीलिंग्स से लड़ने की ताकत मिलती जाएगी। ऐसा नहीं है कि अपनी फीलिंग्स की वजह से सिर्फ बच्चे ही परेशान रहते हैं, कई बार बड़ों के साथ भी ऐसा ही होता है। लेकिन बच्चों के मामले में अगर उनकी फीलिंग्स की वजह से आप उन्हें डांटेंगे या उनकी बुराई करेंगे, तो न सिर्फ वो अपने आप को गलत समझने लगेंगे, बल्कि उनके मन में अपने माता-पिता को लेकर भी गुस्सा भर जाएगा। इसलिए आपके बच्चे जब भी आपसे अपनी मन की बात कहने की कोशिश करें, तो उन्हें डांटने के बजाय आप उन्हें ये समझाने की कोशिश कीजिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। उसके बाद आप उन्हें उस चीज पर यकीन दिलाएं जिसका उन्हें डर लग रहा है। यानी अगर कोई बच्चा इस बात से डर रहा है कि उसके पिता उससे प्यार करते हैं या नहीं, तो उसके पिता की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने बच्चे के डर को समझने के बाद उनको गले लगाएं और उसे ये भरोसा दिलाएं कि वो उससे बहुत प्यार करते हैं। इसे ही रीएश्योरेंस कहा जाता है। रीएश्योरेंस के अलावा अपने बच्चे की प्रॉब्लम सुनते समय आप उन्हें ये भी फील करवा सकते हैं कि दुखी होना या परेशान होना एक नॉर्मल फीलिंग है, जिसके बारे में उन्हें बहुत ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है।
वर्ड्स की ताकत। अब तक हम ये तो जान चुके हैं कि माता पिता की ये ज़िम्मेदारी होती है कि वो बच्चों की फीलिंग्स को सही तरीके से समझें और उसके बारे में उनसे बात करें। लेकिन हर बार बच्चों को किसी दूसरे व्यक्ति से अपनी फीलिंग के बारे में जानने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि अगर हर बार बच्चों को ज़बरदस्ती कुछ सिखाने की कोशिश की जाए तो इससे उनके दिमाग में टेंशन और स्ट्रेस बढ़ने लगता है, जिससे वो आपकी बातों को सही तरह से नहीं समझ पाएँगे। ऐसा होने पर बच्चे बहुत अजीब तरीके से बिहेव करने लगते हैं, जिसे उनके माता पिता समझ नहीं पाते। आइए एक एग्ज़ाम्पल की मदद से हम इस बात को समझने की कोशिश करें। हम आपको युवान नाम के एक बच्चे के बारे में बताते हैं, जो एक दिन अपनी फैमिली के साथ कार में ही कहीं जा रहा था। उस वक्त कार में युवान, उसका छोटा भाई और उसके माता पिता थे। कार में एक छोटा डस्टबिन रखा था, जिसमें कुछ कूड़ा कचरा पड़ा था। युवान की पूरी फैमिली हँसी खुशी ट्रैवल कर रही थी। बातों ही बातों में युवान की माँ ने उसकी तारीफ़ करते हुए उससे कुछ कहा, लेकिन अपनी तारीफ़ सुनकर युवान ने खुश होने के बजाय कार में पड़े डस्टबिन को जानबूझकर सीट पर गिरा दिया। पूरी फैमिली में किसी को भी ये बात समझ नहीं आई कि आखिर अपनी तारीफ़ सुनकर युवान ने ऐसी हरकत क्यों की। युवान की माँ के बहुत पूछने पर उसने बताया कि उसे अपने छोटे भाई से जलन होती है, क्योंकि उसे लगता है कि उसके माता पिता उसके छोटे भाई को ज़्यादा प्यार करते हैं। पूरे रास्ते उसके दिमाग में यही चल रहा था कि उसका छोटा भाई आगे की सीट पर क्यों बैठा है, जबकि वो पीछे की सीट पर बैठा था। लेकिन जब युवान की माँ ने उसकी तारीफ़ की, तब उसे अचानक अपने इस तरह सोचने पर रिग्रेट हुआ और फ्रस्ट्रेशन में आकर उसने डस्टबिन गिरा दिया। ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि तारीफें बच्चों के कॉन्फिडेंस को और ज़्यादा बढ़ाती हैं, लेकिन कई बार ये तारीफें ही बच्चों के मिसबिहेवियर की वजह बन जाती हैं। ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि बच्चे कई बार अपनी फैमिली के लिए अच्छा नहीं सोचते और उस वक्त जब कोई और उनकी तारीफ़ करता है, तब वो अपने गिल्ट की वजह से खुद को बुरा दिखाने के लिए मिसबिहेव करते हैं। कई माता पिता का ये कहना है कि बहुत ज़्यादा तारीफ़ करने पर बच्चे कई बार जानबूझकर उल्टा बिहेव करते हैं और तारीफ़ की वजह से ही वो कुछ नया करने से घबराते हैं कि कहीं अब कोई गलती करने पर उनकी बुराई ना हो जाए। जैसे हम दवाइयाँ तभी लेते हैं जब उनकी ज़रूरत होती है, वैसे ही तारीफें भी हर समय नहीं की जा सकती, बल्कि तारीफ़ करने से पहले सही समय और ज़रूरत देखनी चाहिए। इसके साथ ही आप जब भी बच्चों की तारीफ़ करें, तब ये भी ध्यान रखें कि आप उनके किसी काम या अचीवमेंट की तारीफ़ कर रहे हैं और ना कि उनकी पर्सनालिटी की। पर्सनालिटी की तारीफ़ करने पर अक्सर बच्चों को ऐसा लगता है जैसे कोई उनकी झूठी तारीफ़ कर रहा है, जबकि अगर आप उनके किसी काम की तारीफ़ करेंगे, तब उन्हें वाकई में अपने ऊपर प्राउड फील होगा।
यानी मान लीजिए किसी बच्चे ने कोई काम बहुत मेहनत से किया और आप उसके काम की तारीफ करने के बजाय उसे ये कहें कि तुम बहुत अच्छे लड़के हो, तो उसे ये समझ ही नहीं आएगा कि तारीफ हो किस चीज की रही है। इसलिए तारीफ हमेशा ऐसी चीजों पर करनी चाहिए जो वाकई में सामने दिखती हों और जिन पर भरोसा किया जा सके। बिना मतलब की और बहुत बड़ा चढ़ाकर की गई तारीफ से बच्चे खुश होने के बजाय और ज्यादा परेशान हो जाते हैं। अब एक एग्जाम्पल की मदद से शायद ये बात आपको और बेहतर तरीके से समझ आ सके। जूली, जिसकी उम्र आठ साल की थी, अपने घर की सफाई कर रही थी। उसने अकेले ही अपने घर का सारा कूड़ा उठाया, झाड़ू लगाई और घर के पर्दे और सोफे भी साफ किए। एक आठ साल की बच्ची इतनी मेहनत कर सकती है, ये बात उसकी माँ को बहुत अच्छी लगी। अपनी छोटी सी बच्ची को इतनी मेहनत करता देखकर जूली की माँ बहुत खुश हुई और उन्होंने उसकी तारीफ करते हुए कहा कि उसने बहुत ही अच्छे तरीके से घर को चमका दिया है। पूरे घर को साफ सुथरा देखकर जूली की माँ ने उसे thank you कहा और उसे प्यार से गले भी लगा लिया। जूली भी अपनी माँ की इस तरह तारीफ से बहुत ही खुश हो गई। इसके बाद जूली अपने पिता का इंतजार करने लगी और ये सोचने लगी कि जब वो घर आएंगे तो उसके काम की कितनी तारीफ करेंगे। लेकिन जूली के पिता ने घर आते ही उसके काम की तारीफ ना करके उसको एंजल, प्रिंसेस और न जाने क्या क्या कहकर बुलाया। मगर जूली जैसी छोटी बच्ची को तो अपने काम के बदले में सिर्फ काम की ही तारीफ चाहिए थी, ना कि अपनी पर्सनालिटी की। ये बात उसके पिता समझ नहीं पाए, इसीलिए जूली उनसे नाराज हो गई। तो आपने देखा कि अपने काम की सही तारीफ ना मिलने पर बच्चे अजीब तरह से बिहेव करने लगते हैं और कई बार ऐसी शरारतें भी करते हैं जो उनके माता-पिता के लिए परेशानी बन सकती हैं। क्रिटिसिज्म नहीं, गाइडेंस की है जरूरत। माता-पिता अक्सर अपने बच्चों की गलतियां सुधारने के लिए उन्हें बार-बार ये बताते हैं कि वो क्या गलतियां कर रहे हैं। इस तरह बार-बार क्रिटिसाइज करने से बच्चे अपने माता-पिता के बारे में उल्टी सीधी बातें सोचने लगते हैं, जबकि असल में बच्चों को क्रिटिसिज्म से ज्यादा गाइडेंस की जरूरत होती है। इसे हम एक एग्जाम्पल की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। एक आठ साल की एक बच्ची जिसका नाम मैरी है, वो गलती से जूस गिरा देती है, लेकिन उसकी माँ उसे बिना डांटे ये कहती हैं कि वो एक गिलास जूस और एक पोंछा ले आए। इस पर मैरी भी रिलैक्स हो जाती है। अब इस सिचुएशन में काफी आर्गुमेंट्स हो सकते थे, लेकिन मैरी की माँ के इस बिहेवियर से मैरी ने गिरा हुआ जूस खुद साफ भी कर लिया और उसे ज्यादा परेशानी भी नहीं हुई। अब आप समझे कि जब चीजें खराब होती हैं तब गलती करने वाले की पर्सनालिटी पर कमेंट ना करके इवेंट पर कमेंट करना सही होता है। यानी जब बच्चे कोई गलती करें तो उन्हें ये ना बोलें कि वो नासमझ है या बेवकूफ है, बल्कि उनसे उस गलती के बारे में ही बात करें और ये सोचें कि उस गलती को कैसे ठीक किया जा सकता है।
माता पिता और बच्चों के बीच कई बार बहुत बुरी तरह बहस हो जाती है। इसीलिए जब बच्चे कोई गलती कर देते हैं तो उस पर रिस्पॉन्ड करने की बजाय माता पिता बहुत खराब तरीके से रिएक्ट करते हैं, जिससे बच्चों को गुस्सा आता है और वो सामने से जवाब देते हैं। इससे वो आर्ग्यूमेंट खत्म नहीं होती, उल्टा बढ़ जाती है। एग्ज़ाम्पल के लिए सात साल का नेथैनियल ब्रेकफास्ट के वक्त एक कप से खेल रहा था तो उसके पिता ने उसे खेलने से मना किया, क्योंकि वो हमेशा चीज़ें तोड़ता था। इतने में कप नेथैनियल के हाथ से गिरकर टूट गया। तब नेथैनियल के पिता ने उसे स्टूपिड कहा, जिस पर उसने भी पलटकर अपने पिता को स्टूपिड कह दिया, क्योंकि उन्होंने भी उसकी माँ की एक प्लेट तोड़ दी थी। इसी बात पर दोनों के बीच बहुत बहस हुई और जब उसके पिता उसे मारने के लिए आगे बढ़े तो खुद को बचाने के चक्कर में नथैनियल ने उन्हें धक्का दे दिया। ऐसा करने से नथैनियल के पिता सीधे कांच के दरवाजे से टकरा गए और उनका हाथ कट गया। ये देखकर नथैनियल डर गया और वहाँ से भाग गया और शाम तक घर नहीं लौटा। अब इस सिचुएशन में नथैनियल को कप से खेलता हुआ देख उसके पिता उससे सीधा कप ले सकते थे और कोई खिलौना पकड़ा सकते थे। उसके बाद वो उसे समझा सकते थे कि कप के साथ खेलना खतरनाक होता है, लेकिन उसके पिता के एक गलत डिसीज़न की वजह से उन दोनों के बीच कितना बड़ा आर्ग्यूमेंट हो गया। कई बार हम अपने बच्चों को छोटी छोटी बातों के लिए बहुत ज़्यादा डांट देते हैं, जबकि इन्हीं छोटी छोटी गलतियों से बच्चे ज़्यादा सीखते हैं। कई बार माता पिता अंडे के फूटने को पैर के टूटने जैसा समझते हैं, लेकिन इन छोटी छोटी बातों का इतना बड़ा इशू बनाना ज़रूरी नहीं होता। लेकिन कई बार हम इन छोटी छोटी गलतियों को बच्चों को कुछ सिखाने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि उन्हें चीज़ों की वैल्यू के बारे में बताना, ना कि बात का इतना बड़ा इशू बनाना, क्योंकि माता पिता जो बुराई करते हैं वो बच्चों के किसी काम नहीं आती। हम सभी ये जानते हैं कि इसका कितना बुरा असर बच्चों की मेंटल हेल्थ पर पड़ता है। इसे अच्छी तरह से समझने के लिए हम आपको 11 साल के जस्टिन का एग्ज़ाम्पल देते हैं। जस्टिन ने ये वादा किया था कि वो अपनी फैमिली की कार की सफ़ाई कर देगा, लेकिन वो भूल गया। अब इस पर उसके पिता दो तरह से रिएक्ट कर सकते हैं। एक तरीका तो ये है कि उसके पिता उससे कहें कि बेटा, अभी कार सही से साफ़ नहीं हुई है, कब तक हो जाएगी? और जस्टिन इसके जवाब में कहे कि मैं इसे आज रात में साफ़ कर दूँगा। दूसरा तरीका ये हो सकता है कि उसके पिता उसको डांटते हुए ये कहें कि कार धुली हुई किस एंगल से लग रही है। ऐसा लग रहा है जैसे इसके साथ तुम खेल रहे थे। तुम्हें हमेशा खेलना अच्छा लगता है ना? इर्रेस्पॉन्सिबल हो तुम। पहला रिएक्शन जस्टिन के लिए समझना आसान होता, क्योंकि उसमें क्रिटिसिज्म और मज़ाक उड़ाना शामिल नहीं है। जस्टिन के पिता उसे जितना कम डांटेंगे, उतना ही वो उनके करीब होता जाएगा। जबकि दूसरे रिएक्शन में जस्टिन बुरा फील करता। उसका काम करने से इंटरेस्ट खत्म हो जाता और वो कोई भी काम करना अवॉइड करता। जब हम बड़ों पर भी डांटने और चिढ़कर बात करने का असर हो सकता है तो बच्चों पर इसका कितना गहरा असर होता होगा, क्या ये आपने कभी सोचा है?
माता पिता का बार बार ये कहना कि वो स्टूपिड है या कामचोर है, बच्चों पर बहुत बुरा असर डालता है। आखिर में वो खुद पर नहीं बल्कि अपने माता पिता की बातों पर भरोसा करने लगते हैं और इससे उनके कॉन्फिडेंस और समझने की शक्ति पर असर पड़ता है। अपने बच्चों के दिमाग को सही तरह से डेवलपमेंट के लिए, अपने बच्चों के दिमाग को सही तरह से डेवलप करने के लिए और उनको कॉन्फिडेंट और समझदार बनाने के लिए ये ज़रूरी है कि आप उन्हें एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट दें और उन पर अपनी उम्मीदों का बोझ डालने से बचें। बच्चों की आपस में जेलेसी। इस बुक की चर्चा में अब तक हमने अलग अलग एग्जाम्पल्स की मदद से ये समझने की कोशिश की कि बच्चों और माता पिता के बीच कम्युनिकेशन की कमी या गलत कम्युनिकेशन की वजह से किस तरह की प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। हमने उन प्रॉब्लम्स को दूर करने के तरीकों के बारे में भी बात की। अब इस एपिसोड में हम एक ऐसी चीज के बारे में बात करेंगे जिसकी चर्चा किए बिना बच्चों की परवरिश की बात पूरी ही नहीं हो सकती। ये जरूरी चीज है बच्चों में पाई जाने वाली जलन या जेलेसी। किन्हीं दो बच्चों या खासकर भाई बहनों के बीच एक दूसरे को लेकर जलन होना एक बहुत ही आम बात है। हालाँकि ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन बच्चों का दिमाग बना ही इस तरह से होता है कि उन्हें अपने साथ के दूसरे बच्चों को लेकर जलन हो जाती है। इसे इस तरह समझिए कि ईसाइयों की सबसे पुरानी रिलीजियस बुक ओल्ड टेस्टामेंट है, जिसमें ये बताया गया है कि कैसे एक भाई ने जलन के कारण दूसरे भाई का मर्डर कर दिया था। कहने का मतलब ये है कि हजारों साल पुरानी रिलीजियस बुक से लेकर आज की जनरेशन के बच्चे तक अपने भाई बहन या अपने साथ के दूसरे बच्चों को लेकर जलन की फीलिंग रखते हैं। उन्हें हमेशा ऐसा लगता है कि उनकी उम्र में कोई कमी है या उन्हें वो सारी चीजें नहीं मिल रही जो उनके भाई बहन या दोस्त को मिल रही हैं। माता पिता के प्यार से लेकर खिलौने, पढ़ाई और दूसरी चीजों के लिए भी बच्चों के मन में जलन हो सकती है। माता पिता चाहें बच्चों की कितनी ही चिंता क्यों ना कर लें, लेकिन उनकी इस फीलिंग को आसानी से दूर करना पॉसिबल नहीं है। अब यहाँ हम बच्चों में पैदा होने वाली जलन को समझने की कोशिश करेंगे। किसी घर में एक बच्चे के रहते एक नए बच्चे का जन्म होना जलन की सबसे पहली शुरुआत होती है, क्योंकि घर में नए बच्चे के आने से पहले बच्चे की जिंदगी में बहुत से चेंजेस आते हैं। उस वक्त पहले बच्चे को माता पिता की उतनी अटेंशन नहीं मिल पाती जितनी उसे पहले मिल रही होती थी। इसलिए माता पिता की ये जिम्मेदारी होती है कि जब भी वो दूसरा बच्चा करने की प्लानिंग कर रहे हों तो अपने पहले बच्चे को इस बारे में अच्छे से समझा दें कि दूसरे बच्चे के आने से उसके हिस्से का प्यार कम नहीं हो जाएगा, क्योंकि बच्चे आमतौर पर यही सोचते हैं कि अगर उनके माँ बाप उनसे प्यार करते तो उन्हें दूसरा बच्चा पैदा करने की जरूरत ही नहीं होती। तब माँ बाप चाहे कितनी भी कोशिश क्यों ना कर लें, लेकिन बच्चा कभी भी ये बात नहीं समझ पाता।
कि उसके अलावा उसके माँ बाप को किसी और बच्चे की ज़रूरत क्यों है। अब यहाँ हम आपको एक एग्ज़ाम्पल देकर ये समझाने की कोशिश करते हैं कि किस तरह अपने पहले बच्चे को ये बात आराम से बताई जा सकती है कि घर में दूसरा बच्चे के आने से उनका प्यार कम नहीं होगा। पाँच साल की एक छोटी बच्ची वर्जीना को कुछ वक्त पहले ही ये पता चला कि उसकी माँ प्रेग्नेंट थी। वर्जीना अपनी माँ के सामने अपनी खुशी दिखाने की कोशिश करती थी और अपने होने वाले भाई या बहन को इमेजिन करके उसकी पेंटिंग भी बनाती थी। ऐसा इसीलिए था क्योंकि वर्जीना की माँ ने पहले ही उससे ये बात कह दी थी कि ऐसा हो सकता है कि नए बच्चे के आने के बाद वर्जीना की ज़िंदगी में थोड़े बहुत बदलाव आए। उन्होंने ऐसा इसलिए किया ताकि वर्जिना दूसरे बच्चे के आने पर अनकंफर्टेबल फील ना करे और ना ही उसे ऐसा लगे कि उसके साथ कोई धोखा हुआ है। ज़्यादातर माता पिता अपने बच्चों से साफ साफ कुछ भी कहने से डरते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर वो पहले से बच्चे को ये बता देंगे कि उस बात या उस चीज़ से उनकी ज़िंदगी पर आगे जाकर काफ़ी असर पड़ने वाला है तो शायद बच्चा डर जाए और इन बातों को संभाल ना पाए। बच्चे जब अपने मन की जलन छुपाने की कोशिश करते हैं तो वही जलन एक अलग रूप में सामने आने लगती है। इससे बच्चे बुरा बिहेव करने लगते हैं। इसलिए जब बच्चे अपने नए भाई या बहन के आने से परेशान होते हैं और उनकी इस फीलिंग को बाहर आने से रोका जाता है तो उनके मन में अपने भाई या बहन के लिए नफरत पैदा होने लगती है। ये बात सुनने में चाहे जितनी अजीब लगे, लेकिन ये पूरी तरह सच है। इसका एक दूसरा साइड इफ़ेक्ट ये होता है कि जब बच्चे अपने मन की जलन को बाहर नहीं निकाल पाते तो उन्हें बहुत बुरे सपने आने लगते हैं। इसलिए ये बेहतर है कि आप बच्चों को उनकी जलन बाहर निकालने का मौका दें, जिससे उनके मन में जैसी भी फीलिंग है, वो उसे खुलकर बता पाएँ। आखिर अपने बच्चों को दिमागी रूप से तकलीफ़ पहुँचाने से बेहतर तो यही है कि हम उनके मन की बात को सुन लें। सबसे बेहतर तरीका तो ये है कि आप ये पहले से ही मानकर चलें कि आपके बच्चों में एक दूसरे को लेकर जलन पहले से ही मौजूद है, चाहे वो उसे बाहर दिखाएँ या नहीं दिखाएँ। आमतौर पर अगर बच्चों में उम्र और जेंडर का फ़र्क हो तो उनमें आपस में जलन होना एक आम बात है। छोटे भाई या बहन को इस बात से जलन होती है कि उनके बड़े भाई या बहन को ज़्यादा इज़्ज़त मिलती है और उनकी बात की वैल्यू भी उनसे ज़्यादा होती है। वहीं बड़े भाई या बहन को ये लगता है कि उनसे छोटे भाई बहन को माता पिता का ज़्यादा प्यार मिलता है, जबकि उन्हें उतना प्यार नहीं किया जाता। लेकिन प्रॉब्लम तब बढ़ जाती है जब माता पिता खुद अपने सभी बच्चों में से किसी एक को ज़्यादा प्यार करने लगते हैं। ऐसा होने पर जिस बच्चे को ज़्यादा अटेंशन मिलती है, उसे अपने भाई बहन की नफरत भी जल्दी मिलती है। हालाँकि ये भी सच है कि अलग अलग उम्र के बच्चों को एक जैसा ट्रीटमेंट नहीं दिया जाना चाहिए, बल्कि बड़ी उम्र के बच्चों पर ज़्यादा ज़िम्मेदारी देनी चाहिए ताकि वो अपने आने वाले फ्यूचर के लिए पहले से तैयार हो सकें।
ऐसे में बच्चों के बीच होने वाली जलन से निपटने का सबसे बेहतर तरीका यही है कि आप उन्हें समझाने के लिए लॉजिक के बजाय प्यार का इस्तेमाल करें। अपने बच्चों को जलन की फीलिंग से बचाने का सबसे बेहतर तरीका यही है कि हम उनसे बात करते वक्त अपने शब्दों को सोच समझ कर चुनें। बच्चों से बात करते वक्त उन्हें ऐसा लगना चाहिए जैसे उनके माता-पिता उनकी तकलीफ को समझते हैं और उसे दूर करना चाहते हैं। लेकिन ऐसा ना होने पर ज्यादातर बच्चे अपने छोटे भाई-बहन को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करने लगते हैं। कोई भी माँ-बाप ये नहीं चाहेंगे कि उनके बच्चे इस तरह आपस में एक दूसरे को नुकसान पहुंचाते रहें। एक दूसरे से लड़ने में दोनों ही बच्चों का नुकसान है, इसलिए दोनों के लिए अपनी अपनी जलन की फीलिंग को खत्म करना जरूरी है। इसके अलावा किसी एक बच्चे को बचाने के लिए आप अपने दूसरे बच्चे को डांट या मार नहीं सकते। जब भी आप अपने किसी एक बच्चे को दूसरे बच्चे को परेशान करता देखें तो उसे डांटने की बजाय सबसे पहले उसके गुस्से की वजह जानने की कोशिश कीजिए। उनसे पूछिए कि क्या वो अपने छोटे भाई बहन को पसंद नहीं करते। बच्चे जब कोई ऐसी हरकत करते हैं तो माता-पिता का रोल उनसे जबरदस्ती कोई काम करवाना या उन्हें रोकना नहीं होता, बल्कि शांति से बैठकर उनके बिहेवियर को ऑब्जर्व करना होता है। अपनी ऑब्जर्वेशन के बाद हर माता-पिता की ये जिम्मेदारी होती है कि वो अपने बच्चे की फीलिंग्स को समझते हुए उससे बात करने में सावधानी रखें। अपने बच्चे को इतनी आज़ादी दें कि जब भी उसे गुस्सा आए तो वो आपके पास आकर आपको बता सके। यही तरीका सबसे ज्यादा काम करता है। लेकिन इसकी बजाय अगर आप अपने बच्चे को डांटेंगे या मारेंगे तो वो अपने भाई बहन से नफरत ही करता रहेगा। लेकिन अपने बच्चों की आपस में लड़ाई खत्म करवाने के चक्कर में माता-पिता दोनों बच्चों को एक ही तरह से ट्रीट नहीं कर सकते और ना ही उन्हें ऐसा करना चाहिए। जो माता-पिता अपने सभी बच्चों को एक जैसा ट्रीट करने की कोशिश करते हैं, वो आखिर में अपने सभी बच्चों को नाराज कर बैठते हैं। जैसे मान लीजिए कोई माँ अपने छोटे बेटे को इसलिए गले नहीं लगाती क्योंकि उसे लगता है कि ऐसा करने पर उसका बड़ा बेटा भी नाराज हो जाएगा, तो ऐसे में उस माँ का प्यार दोनों ही बच्चों को नहीं मिल पाता। दरअसल बच्चे अपने माता-पिता से एक जैसा प्यार चाहते ही नहीं, उन्हें तो अपनी उम्र और मैच्योरिटी के हिसाब से अलग-अलग ट्रीटमेंट और प्यार चाहिए होता है। इसीलिए माता-पिता को अपने बच्चों को अलग-अलग तरह से प्यार देने की जरूरत है। उन्हें ये नाटक करने की कोई जरूरत नहीं है कि उन्हें अपने सभी बच्चों से एक जैसा प्यार है। इसलिए अपने किसी एक बच्चे को प्यार करना सिर्फ इस वजह से ना छोड़ दें कि कहीं दूसरे बच्चे को बुरा ना लग जाए। इसके बजाय जब आप कुछ घंटे या कुछ वक्त अपने किसी एक बच्चे के साथ बिता रहे हों तो उसे पूरे तरीके से जिएं। उस वक्त अपने बच्चे को ऐसा फील ना करवाएं जैसे वही आपका इकलौता बच्चा है। जब आप किसी एक बच्चे के साथ बाहर होते हैं तब दूसरे बच्चे के बारे में बात करने से भी बच्चों में जलन पैदा होती है, क्योंकि इससे उन्हें ऐसा लग सकता है कि आपको उसकी फिक्र नहीं है जो आपके साथ है, बल्कि उसकी फिक्र है जो घर बैठा है।
घर में नए बच्चे के साथ आने वाली जलन के बारे में तो हमने बात कर ली, लेकिन एक और तरह की जलन है, जिसका असर बच्चों के दिमाग पर बहुत गहरा पड़ता है। जिन बच्चों के माता पिता एक दूसरे से डाइवोर्स ले लेते हैं, उनमें भी जलन पैदा होने लगती है। ये जलन तब पैदा होती है जब बच्चे अपने माता या पिता में से किसी एक के घर पर रहते हैं। तब अगर उनके माता पिता के अलावा कोई तीसरा व्यक्ति उनके घर में होता है तो बच्चों के मन में उस तीसरे व्यक्ति के लिए जलन पैदा होने लगती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उन्हें लगता है कि जब उनके पेरेंट्स उन्हें छोड़ सकते हैं तो किसी दूसरे के लिए भी ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। ऐसे में जब उनके माता या पिता में से कोई एक किसी एक नए व्यक्ति को डेट करने लगे या पसंद करने लगे तो बच्चे उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। वो ना तो उन्हें एक दूसरे से मिलने देते हैं और ना ही फोन पर बात करने देते हैं। जब भी उनके माता पिता किसी तीसरे व्यक्ति से मिलेंगे तो बच्चे इस तरह का बिहेव कर सकते हैं, जैसा उन्होंने पहले कभी ना किया हो। हालाँकि माता पिता अक्सर बच्चों के इस बिहेवियर को समझ नहीं पाते। ऐसे में बच्चों के माता पिता को क्या करना चाहिए? माता पिता की ये ज़िम्मेदारी है कि वो अपने बच्चे की ऐसी फीलिंग्स को समझने की कोशिश करें और बच्चों को ऐसा माहौल दें कि वो अपने मन की बात अपने माता पिता के सामने कह सकें। माता पिता का प्यार और उनकी समझदारी ही बच्चों के मन से ये डर निकाल सकती है कि वो उन्हें कभी छोड़कर नहीं जाएँगे। एग्ज़ाम्पल के लिए अपने परेशान होते बच्चे को देखकर माता पिता उनसे ये कह सकते हैं कि हम जानते हैं तुम मुश्किल वक्त से गुजर रहे हो, लेकिन हम तुमसे एक और मदद करने की रिक्वेस्ट करते हैं। पहली ये कि तुम्हें अपने दोनों पेरेंट्स के साथ रहने की आदत छोड़नी होगी और अपने मन को तैयार करना होगा कि हो सकता है आगे जाकर तुम्हारे किसी एक पेरेंट की ज़िंदगी में कोई नया व्यक्ति आ जाए। बच्चों में एंजाइटी की प्रॉब्लम। इस बुक समरी के पिछले एपिसोड में हमने बच्चों के बीच पैदा होने वाली जलन के बारे में चर्चा की। इसके साथ ही हमने ये भी जाना कि जिन बच्चों के माता पिता का डिवोर्स हो जाता है, उन्हें किस तरह संभालना चाहिए। अब इस एपिसोड में हम बच्चों के मन में पाए जाने वाले तनाव यानी एंजाइटी के बारे में बात करेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये एंजाइटी किन वजहों से होती है और बच्चों को इससे कैसे निकाला जा सकता है। लगभग सभी माता पिता ये बात जानते हैं कि दुनिया के लगभग हर बच्चे के मन में एंजाइटी और डर होता है, लेकिन उन्हें इस बात का कोई अंदाजा नहीं होता कि ये एंजाइटी उनके मन में आती कहाँ से है। तो यहाँ हम आपको बच्चों के मन में होने वाली एंजाइटी के कुछ कारण समझाते हैं। बच्चों के मन में एंजाइटी का सबसे पहला कारण है उनके मन का ये डर कि उन्हें एक दिन छोड़ दिया जाएगा। किसी भी बच्चे के मन का सबसे बड़ा डर यही होता है कि उनके माता पिता उनसे प्यार नहीं करते और इसी वजह से एक दिन वो उन्हें छोड़ देंगे। इसलिए आप अपने बच्चों को कभी भी ये धमकी ना दें कि एक दिन आप उन्हें छोड़ देंगे।
बच्चे चाहे कितनी भी बड़ी शरारत क्यों ना कर लें, उन्हें ऐसी धमकी देने से आपको हमेशा बचना चाहिए। ऐसा करना न सिर्फ आपको अपने बच्चों से दूर कर सकता है, बल्कि बच्चों के मन में एक ऐसा डर पैदा कर सकता है जिससे निकलना उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। कई बार हम माता-पिता को गुस्से में ऐसा कहते सुनते हैं कि अगर तुम अभी के अभी मेरे पास नहीं आए तो मैं तुम्हें यहीं छोड़कर वापस चला जाऊंगा या जाऊंगी। ऐसी बातें बोलकर माता-पिता तो भूल जाते हैं, लेकिन बच्चों के दिमाग में ये बातें बहुत गहरा असर छोड़ती हैं। उन्हें लगने लगता है कि जिंदगी में कभी ना कभी उनके माता-पिता उनका साथ छोड़ देंगे। इसीलिए अगर कभी बच्चे आपकी बात नहीं मान रहे तो भी उन्हें छोड़कर जाने की धमकी देने से अच्छा है कि आप उनके पास जाएं और उन्हें जबरदस्ती खींचकर अपने साथ ले आएं। इससे उन्हें भले ही थोड़ी तकलीफ होगी, लेकिन उन्हें अपने माता-पिता से दूर होने का डर तो नहीं लगेगा। बच्चे बहुत ही सेंसिटिव होते हैं। आपकी कोई भी छोटी से छोटी बात उन्हें किस तरह परेशान कर सकती है, इसका आपको कोई अंदाजा नहीं होता। इसलिए उनसे बात करते वक्त अपने शब्दों को बहुत ही सोच समझ कर चुनें। कई बार बच्चे जब स्कूल से घर लौटते हैं और अपने माता-पिता को घर पर नहीं देखते, तब भी वो परेशान हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा लगने लगता है जैसे उनके माता-पिता उन्हें छोड़कर चले गए हैं। इसलिए जब भी आप घर से कहीं जा रहे हों तो अपने बच्चों के लिए एक नोट लिखकर जरूर जाएं। उस नोट में आप ये लिखें कि आप किस काम से बाहर जा रहे हैं और कब तक घर वापस आएंगे। सबसे अच्छा ये होगा कि आप वीडियो या ऑडियो रिकॉर्ड करके अपने बच्चों के लिए एक मैसेज छोड़ें, क्योंकि किसी भी बच्चे के लिए अपने माता-पिता की आवाज़ सुनना और उनके मुंह से अपने लिए प्यार भरी बातें सुनना सबसे अच्छा एक्सपीरियंस होता है। लेकिन अगर आपके बच्चों की किस्मत में यही लिखा है कि उन्हें एक दिन आपसे दूर होना है, तो उन्हें इसके लिए पहले से ही तैयार कर दें, ताकि आखिरी वक्त पर बच्चों के दिमाग पर कोई बोझ ना पड़े। मगर माता-पिता अक्सर अपने बच्चों को ये सब बताने से घबराते हैं। उन्हें लगता है कि इन बातों पर उनके बच्चे बहुत बुरी तरह से रिएक्ट करेंगे, जो उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आएगा। इसके अलावा ऐसे मौके पर जब माता-पिता घर पर नहीं हों, उस वक्त अपने ही माता-पिता के बारे में किसी तीसरे व्यक्ति से खबर मिलना बच्चों के लिए कितना बुरा हो सकता है, ये आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं। इसलिए अगली बार बच्चों को घर पर अकेला छोड़ने से पहले उन्हें पहले से ही ये बता दें या उनके लिए कोई नोट छोड़कर जरूर जाएं। इस सिचुएशन को अब एक एग्जाम्पल की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। एक माँ है जिसके बच्चे की उम्र तीन साल है। उस माँ को अपना ऑपरेशन कराना है, इसी को लेकर उसके घर पर बहुत ज्यादा टेंशन है, जिसके बारे में उन्होंने अपने बच्चे को कुछ भी नहीं बताया है।
अब जिस दिन उस माँ को हॉस्पिटल में एडमिट होना होता है, उस दिन वो माँ तैयार होकर हाथ में एक शॉपिंग बैग लेकर घर से निकलती है, जैसे वो हॉस्पिटल नहीं बल्कि बाजार से खरीदारी करने जा रही हो। फिर वो माँ तीन हफ्तों तक घर लौटकर नहीं आती। अब इन तीन हफ्तों में उसका तीन साल का बच्चा अपनी माँ को अपने सामने ना देखकर बहुत परेशान होता है। उसके पिता जैसे तैसे अपने बच्चे को समझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनकी किसी भी बात का बच्चे पर कोई असर नहीं होता। वो बच्चा पूरी रात रोता रहता है और दिन में खिड़की से चिपक कर इंतजार करता रहता है कि जाने कब उसकी माँ घर लौटेगी। अब यहाँ बच्चे की ऐसी हालत इसीलिए हुई क्योंकि उसे पहले से इस बात के लिए तैयार नहीं किया गया था कि उसकी माँ को कुछ दिनों के लिए कहीं बाहर जाना पड़ सकता है। बच्चों का दिमाग इस तरह का बना होता है कि वो चीज़ों को बहुत जल्दी सीख लेते हैं। इसलिए अगर उस बच्चे को पहले से ही ये बता दिया जाता कि उसकी माँ कुछ दिनों के लिए घर से बाहर रहने वाली है, तो उसका दिमाग इस बात को जल्दी ही एक्सेप्ट कर लेता। लेकिन बच्चों को आप कोई भी बात उस तरीके से नहीं समझा सकते जिस तरीके से आप बड़ों को समझाते हैं। बच्चों को अपनी बात समझाने के लिए आपको खिलौने और अलग-अलग खेलों की मदद लेनी होगी। अपने माता-पिता से अलग होने के डर के अलावा बच्चों को कई बार गिल्ट की वजह से भी एंजाइटी हो सकती है। कई बार माता-पिता जाने अनजाने में अपने बच्चों को गिल्ट यानी पछतावे में डाल देते हैं। गिल्ट हमारी जिंदगी में उतना ही जरूरी होता है जितना खाने में नमक जरूरी होता है। नमक के बिना खाना बेस्वाद लगता है और अगर हम जरूरत से ज्यादा नमक डालें तो खाना खराब हो जाता है। उसी तरह हमारे मन में गिल्ट भी एक लिमिट तक होना चाहिए, क्योंकि उसके बाद वो गिल्ट दुख में बदल जाता है। बच्चों के मामले में भी अक्सर ऐसा ही होता है। कई बार माता-पिता अपने बच्चों को ये बताते रहते हैं कि बाहर वालों और परिवार वालों के बीच कैसा बिहेव करना चाहिए और कैसा नहीं। बच्चों को ये तक बताया जाता है कि उनके मन में कैसे थॉट्स और फीलिंग्स आनी चाहिए, लेकिन जब भी इसका उल्टा होता है तो बच्चे एक तरह के गिल्ट में जीने लगते हैं। ऐसे बेवजह के गिल्ट से बच्चों को बचाने के लिए माता-पिता को कुछ तरीके आजमाने चाहिए। आसान शब्दों में कहें तो जैसे एक मैकेनिक कार ठीक करते वक्त कार के मालिक को ये पता नहीं चलने देता कि उसकी कार में खराबी किस वजह से हुई है, उसी तरह माता-पिता को भी अपने बच्चों की गलतियों को सुधारते वक्त या उन्हें उनकी गलती का एहसास कराते वक्त ऐसा बिहेव करना चाहिए जिससे बच्चों को ये ना लगे कि उनसे कोई बहुत बड़ा पाप हो गया हो। कई बार भरोसे और पेशेंस की कमी की वजह से भी बच्चों में टेंशन और एंजाइटी जैसी चीजें देखने को मिल जाती हैं। इससे बच्चों को बचाने का तरीका ये है कि आप उन्हें पूरा वक्त दें जिसमें उन्हें दिमाग का सही ढंग से डेवलपमेंट हो पाए। जब किसी बच्चे को आप कुछ काम करने से या किसी जिम्मेदारी से पीछे खींच लेते हैं तब उसके मन में एक तरह का गुस्सा पैदा होने लगता है। हालाँकि माता-पिता ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि बच्चे अभी उस काम के लिए तैयार नहीं हैं, लेकिन बच्चे माता-पिता के इस लॉजिक को नहीं समझते। कोई भी बच्चा किसी भी काम को पहली बार में ही सही तरीके से नहीं कर सकता, ना ही वो उस काम में एक्सपर्ट बन सकता है। बच्चों को किसी भी काम को सीखने में काफी वक्त लगता है। काम चाहे कितना ही छोटा क्यों ना हो, बच्चे उसे सही तरीके से सीखने की कोशिश जरूर करते हैं, चाहे वो काम अपने जूतों के लेसेस बांधने का हो या अपने कपड़े सही जगह पर रखने का हो। बच्चे हर काम को अपने वक्त पर ही सीखते हैं। ऐसे में आप बच्चों की मदद करने के लिए ज्यादा से ज्यादा ये कर सकते हैं कि जब भी वो गलती करें या किसी काम को सीखने में वक्त लें तो हम उन पर गुस्सा ना करें, बल्कि उन्हें पूरा वक्त दें जिससे वो अपने काम को सही तरीके से कर पाएं। इसके अलावा माता-पिता को कभी भी अपने बच्चों के काम को लेकर उनकी बुराई नहीं करनी चाहिए। माता-पिता को ये समझना होगा कि बच्चे चाहे जैसा भी काम कर रहे हों, उनकी उम्र के हिसाब से वो एकदम ठीक हैं। आपका बच्चे को जब किसी काम को करने में मुश्किल आए तो आप उसे ये बताएँ कि वो कुछ गलत नहीं कर रहा, बल्कि वो काम सच में काफी मुश्किल है। इस तरह के कमेंट बच्चों को न सिर्फ मोटिवेट करने के काम आते हैं, बल्कि कोई काम ठीक तरह से ना कर पाने पर उन्हें एंजाइटी से बचाते हैं। इसलिए माता-पिता को ये उम्मीद छोड़ देनी चाहिए कि उनके बच्चे हर काम को एक एक्सपर्ट की तरह करेंगे। इसी तरह अपने माता-पिता को लड़ता देखकर भी बच्चों में एंजाइटी आ सकती है। आप ही बताइए, भला दुनिया में ऐसा कौन सा बच्चा होगा जो अपने ही माता-पिता को लड़ते हुए देखना पसंद करेगा? माता-पिता तो बच्चों की हिम्मत होते हैं और बच्चों को दुनिया में सबसे ज्यादा कॉन्फिडेंस अपने माता-पिता को देखकर ही आता है। माता-पिता ही होते हैं जिन पर बच्चों को पूरी तरह भरोसा होता है और जिनके आसपास वो खुद को सुरक्षित महसूस करते हैं। लेकिन उन बच्चों को कैसा लगेगा जब वो अपने माता-पिता को अपनी आँखों के सामने हमेशा लड़ते हुए देखते रहें? कई बार बच्चे अपने माता-पिता को लड़ते देखकर ये सोचने लगते हैं कि शायद ये उन्हीं की वजह से हो रहा है। इसी वजह से बच्चों के मन में गिल्ट पैदा होने लगता है। आप जब लड़ते हैं तो बच्चों को ये लगता है कि उनका घर और उनकी फैमिली खतरे में है। उन्हें ये भी लगता है कि खतरे की एक वजह वो खुद भी हैं, चाहे लड़ाई बच्चों की वजह से हो रही हो या नहीं, लेकिन बच्चों को यही लगता है कि ये कहीं ना कहीं उनकी भी गलती है कि आज उनके माता-पिता आपस में लड़ रहे हैं। इसीलिए आपको हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि बच्चों के सामने लड़ाई ना करें, क्योंकि अगर आप एक दूसरे से नाराज भी हों तो भी अपने बच्चों की परवाह करते हुए उनके सामने लड़ाई ना करें। अपने रिलेशनशिप में आने वाली प्रॉब्लम्स के आप अकेले में शांति से बात करके सॉल्व करें। बच्चों के लिए ये जानना जरूरी है कि उनके माता-पिता के बीच में सब ठीक नहीं है, लेकिन आपको अपने रिलेशनशिप के बीच की बातें और लड़ाई में फ़र्क समझना चाहिए। बच्चे अपने माता पिता के रिलेशनशिप में आ रही प्रॉब्लम्स को देखें और समझें। यहाँ तक बात ठीक है, लेकिन अगर वो अपने माता पिता को लड़ता हुआ देखेंगे तो वो अंदर ही अंदर टूट जाएँगे। सेक्स और बच्चों का रिश्ता। सेक्स एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है। कई बार माता पिता अपने बच्चों के सेक्सुअल बिहेवियर को जानने की कोशिश नहीं करते। दूसरी ओर बच्चे भी अपने सेक्सुअल बिहेवियर को लेकर बात करने से बचते रहते हैं, खासकर तब जब उन्हें ये लगे कि उनके माता पिता ऐसी बातें सुनकर उन पर गुस्सा करेंगे। यहाँ तक कि माता पिता अपने बच्चों के सेक्सुअल बिहेवियर के बारे में सोचने पर ही इतने अजीब तरीके से रिएक्ट करते हैं, जैसे उनके बच्चों ने कोई बहुत बड़ा गुनाह कर दिया हो। यूनिवर्सिटी ऑफ़ मिनीसोटा में एक रिसर्च में ये पाया गया है कि ज़्यादातर महिलाएँ अपने 13 से 19 साल के बच्चों के बारे में सोचती हैं कि वो वर्जिन हैं, जबकि असल में ऐसा होता नहीं है। ये रिसर्च करने वाले डॉक्टर रॉबर्ट ब्लूम बताते हैं कि बहुत सारी महिलाएँ अपने बच्चों की सेक्सुअल एक्टिविटी से पूरी तरह अनजान होती हैं, इसलिए माता पिता और बच्चों के बीच इस तरह का कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी होता है, खासकर तब जब बच्चे अपनी टीनेज यानी 13 से 19 साल की उम्र के बीच होते हैं। लेकिन ऐसा कम्युनिकेशन सिर्फ़ तभी काम करता है जब बच्चों और माता पिता के बीच भरोसा और एक दूसरे का ख्याल बना रहे। बच्चों को अपने माता पिता पर भरोसा होना चाहिए कि उनके माता पिता उनकी बात सुनेंगे और समझने की कोशिश करेंगे, ना कि उन पर बेवजह चिल्लाने लगेंगे। ऐसा होने पर ही बच्चे अपने माता पिता के सामने अपनी सेक्सुअल लाइफ के बारे में बात कर सकते हैं। अब हम आपको समझाते हैं कि कैसे 16 साल की एक लड़की जिसका नाम सेल्मा है, कभी अपनी माँ के सामने सेक्स के बारे में बात नहीं कर पाई, क्योंकि वो जानती थी कि अगर वो अपनी माँ से सेक्स के बारे में कोई भी सवाल करेगी तो उसकी माँ सबसे पहले यही सोचेंगी कि उसे ऐसा सवाल करने की ज़रूरत क्यों है और क्या सलमा खुद भी सेक्सुअली एक्टिव है। सेल्मा के अलावा 12 साल की लड़की जूलियट भी यही कहती है कि उसकी माँ का ये मानना है कि सेक्स के बारे में बच्चे जितना कम जाने उतना बेहतर है। इसलिए जूलियट जब भी अपनी माँ से सेक्स के बारे में कुछ भी पूछती है तो उसकी माँ सिर्फ़ इतना ही कहती है कि जब तुम्हारी उम्र होगी तो तुम खुद सीख जाओगी। लेकिन आज कई ऐसे लोग भी हैं जो अपने टीनेजर्स बच्चों के साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप्स के बारे में बात करते वक्त बहुत कंफर्टेबल रहते हैं। अपने बच्चों को बेवजह का ज्ञान और अच्छे बुरे की समझ देने से बेहतर है कि आप उनसे उनकी ज़िंदगी के ज़रूरी हिस्सों के बारे में खुलकर बात करें, क्योंकि बच्चों पर सही और गलत का बोझ डालने से आप उन्हें गिल्ट की ओर धकेल देते हैं। इसी वजह से वो फ्यूचर में भी कभी आपके सामने खुलकर बात नहीं कर पाते। उन्हें हमेशा यही डर लगा रहता है कि उनके माता पिता उन्हें गलत समझेंगे और अपने ही बच्चे के बारे में उल्टी सीधी बातें करने लगेंगे। कोई भी बच्चा अपने माता पिता की नज़रों में खुद को गिरा हुआ नहीं देखना चाहता। इसलिए माता पिता की ये ज़िम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों को ये बताएँ कि सेक्स के बारे में बात करने से वो अपने बच्चों की इज़्ज़त करना कम नहीं कर देंगे और न ही वो उन्हें किसी चीज़ के लिए बेवजह जज करेंगे। लेकिन जिन बच्चों के माता पिता बहुत ज़्यादा रिलीजियस कामों में इंटरेस्ट लेते हैं, उनके लिए घर पर सेक्स के बारे में बात करना एक गुनाह जैसा हो जाता है। फिर चाहे बच्चे सेक्स के बारे में कोई छोटा सा सवाल ही क्यों ना कर लें। बच्चों की सेक्स एजुकेशन तब शुरू हो जाती है जब वो अपने माता पिता को एक दूसरे के साथ अच्छा या बुरा बिहेव करते हुए देखते हैं। उनके माता पिता एक दूसरे को कितना प्यार करते हैं और एक दूसरे के करीब रहना कितना पसंद करते हैं, उसी बेसिस पर बच्चे अपने सेक्सुअल बिहेवियर को तय करते हैं। माता पिता चाहे कितनी भी कोशिश कर लें कि उन दोनों के बीच के रिलेशनशिप के बारे में उनके बच्चे ना जान पाएँ, लेकिन बच्चों को अपने आप ही सब कुछ पता लगने लग जाता है। यही वजह है कि माता पिता अपने बच्चों के सेक्स से जुड़े सवालों का जवाब नहीं दे पाते, क्योंकि वो खुद भी अपनी पूरी ज़िंदगी में इससे जुड़े सवालों से बचते आए हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि बच्चों की सेक्स एजुकेशन आप उनके तेरह साल के होने के बाद ही शुरू कर सकते हैं। दरअसल सेक्स एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में बच्चों से इतनी जल्दी बात करना ठीक नहीं होता है। माता पिता की ये ज़िम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों के मन से ये डर निकाल दें कि उनके शरीर से जुड़ी कुछ चीज़ें बात करने लायक नहीं है। इसकी शुरुआत तब होती है जब बच्चा पैदा होने के बाद खुद से टॉयलेट जाने लग जाता है। तब अगर बच्चा अपने माता पिता को गुस्सा करते या डांटते हुए देखेगा तो उसे ये लगने लगेगा कि उसके शरीर में कुछ ऐसी बातें भी हैं जिन्हें छुपाना बहुत ज़रूरी है। जबकि इसका उल्टा, अगर माता पिता बच्चों को प्यार से समझाते हुए टॉयलेट जाने की ट्रेनिंग देंगे तो बच्चे भी ये समझ पाएँगे कि उनके शरीर में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे उन्हें छुपाने की ज़रूरत है। और अगर उन्हें किसी चीज़ को लेकर कुछ पूछना है तो वो अपने माता पिता से खुलकर पूछ सकते हैं। आसान शब्दों में कहें तो बच्चों की सेक्स एजुकेशन की शुरुआत उनकी टॉयलेट ट्रेनिंग से ही होती है। लेकिन जब बच्चे बड़े होने लगे तो ये ट्रेनिंग दो पार्ट्स में बढ़ जाती है। एक पार्ट है इन्फॉर्मेशन और दूसरा है वैल्यूज़। इन्फॉर्मेशन तो बच्चों को स्कूल और घर से भी मिल सकती है, लेकिन वैल्यूज़ सिर्फ़ और सिर्फ़ घर पर ही दी जा सकती हैं। बच्चे रोमांस और सेक्सुअल बिहेवियर के बारे में जानकारी ये देखकर सीखते हैं कि उनके माता पिता एक दूसरे को किस तरह ट्रीट करते हैं। अब आखिरी बात ये कि अपने बच्चों को सेक्स से जुड़ी बातों के बारे में बताते वक्त आपको उनकी उम्र का भी पूरा ख्याल रखना चाहिए। यानी अगर बच्चे ये पूछें कि हम पैदा कैसे हुए तो माता पिता को उन्हें ये नहीं कहना चाहिए कि वो हॉस्पिटल से पैदा हुए हैं, बल्कि वो बच्चों को ये बता सकते हैं कि माँ के पेट में एक खास जगह होती है, जहाँ से बच्चे पैदा होते हैं। एक उम्र तक बच्चों के लिए इतना जवाब काफ़ी होता है। अगर कम उम्र में ही आप उन्हें पूरी साइंस समझाने लग जाएँगे तो शायद उन्हें ये समझ ना आए और वो कंफ्यूजन में परेशान हो जाए। कंक्लूजन फेमस अमेरिकी साइकोलॉजिस्ट हेम गिनॉट की किताब बिटवीन पेरेंट एंड चाइल्ड की चर्चा में हमने माता पिता और बच्चों के रिलेशनशिप के बीच आने वाली टेंशन और प्रॉब्लम्स को गहराई से समझने की कोशिश की। हमने ये भी जाना कि कम्युनिकेशन गैप की वजह से माता पिता और बच्चों के एक प्यारे रिश्ते में कितनी उलझनें पैदा हो सकती हैं। वहीं हमने आपको ऐसे कम्युनिकेशन गैप से बाहर निकलने के कई रास्ते भी बताए और एग्जाम्पल्स की मदद से उन्हें समझाने की कोशिश भी की। हमने जाना कि माता पिता और बच्चों के रिलेशनशिप में शब्दों का सही तरीके से इस्तेमाल करना कितना ज़रूरी है। हमने ये भी समझने की कोशिश की कि माता पिता का कहा एक गलत शब्द बच्चों के मन पर किस तरह असर डाल सकता है। इस पूरी बुक समरी के दौरान हम अलग अलग पेरेंट्स और बच्चों के एग्जाम्पल्स देकर आपको ये समझाने की कोशिश करते रहे कि बच्चों के सामने आप अपनी बात को सही तरीके से कैसे रखें। हमने ये भी समझा कि बच्चों के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि वो अपने माता पिता से दोस्ती कर पाएँ, लेकिन इसकी शुरुआत हमेशा पेरेंट्स को ही पहले करनी होगी। इस किताब की चर्चा में हमने पेरेंट्स।